अपने सिलेबस की जो यूनिट ट्वेल्व थी उसमें सबसे पहले तो किया गया था अपना फॉरेस्ट सर्विंग एंड इंजीनियरिंग वाला पार्ट, जिसमें अपने जो रोड थे, ब्रिजेस थे, उस पार्ट को भी कवर कर लिया था। इसके बाद हमने किया था वाटर सेट मैनेजमेंट वाला पार्ट, जिसमें वाटर सेट की जो यूनिट वगैरह थी उनको देख लिया था। यहाँ पर जैसे ये नेचुरल टेरेसिंग वगैरह है, इन पे ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत थी नहीं, बस आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो टेरेसिंग है यानी कि जो कंटूरिंग वगैरह है वो कहाँ पर करते हैं। और ये वाटर रिचार्ज वगैरह के जो मेथड थे, जो माइक्रो और मैक्रो लेवल पे जो अपना घर में करते हैं या अपने बड़े तालाब वगैरह बनाते हैं, तो उन चीज़ों को यहाँ पर देख चुके थे। अब अपना थर्ड पार्ट आता है, वो है Soil Science. बेसिकली देखा जाए तो यहाँ पर Soil Science का कुछ पार्ट है जिसे अपन सिल्वीकल्चर में पहले से ही कवर कर चुके हैं, जिसमें एक तो ये बायो फर्टिलाइज़र वाला पार्ट है, दूसरा इसमें नाइट्रोजन फिक्सेशन वाला पार्ट है और तीसरा है माइकोराइजा वाला पार्ट। और इसके साथ आपने वहाँ पर कुछ टर्मिनोलॉजी पढ़ी थी जो उसकी हाइड्रोलॉजिकल साइकिल है उससे रिलेटेड, जिसमें था इंटरसेप्शन, जो प्लांट थे वो इंटरसेप्ट कर रहे थे वाटर को, इनफिल्ट्रेशन वगैरह कर रहे थे, और ये इवेपोट्रांसपिरेशन जो प-, पानी को इवेपोरेट कर रहे थे या ट्रांसफ़र कर रहे थे, रन ऑफ प्रोसेस वगैरह, इन सारी चीज़ों को डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ पर इतनी ज़्यादा चीज़ें कुछ बचती नहीं है अपने लिए डिस्कस के लिए। तो Soil Science का अगर बेसिकली बोला जाए तो यहाँ पर आपके पास दो तीन पॉइंट हैं। एक तो है प्रॉपर्टी ऑफ सॉइल, सॉइल की प्रॉपर्टी जिसमें आती है इसकी फिजिकल, केमिकल और बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज़। और फिर यहाँ पर है दूसरा जो है वो है न्यूट्रिएंट साइकिलिंग, यानी कि सॉइल में न्यूट्रिएंट साइकिलिंग कैसी होती है। वैसे तो न्यूट्रिएंट साइकिलिंग अपन लोग एग्रो Forestry में देख चुके हैं, वहाँ पर मैंने आपको बताया भी था कि प्लांट जो है उनके अंदर, उनके अंदर दो टाइप की न्यूट्रिएंट साइकिलिंग होती है, एक इंटरनल होती है और एक एक्सटर्नल। इंटरनल में क्या होगा कि नीचे की जो उनकी पुरानी लीव्स है वहीं से न्यूट्रिएंट निकाल करके वो नई लीव्स की तरफ मूव कर देते हैं। और एक्सटर्नल में क्या होगा कि पत्तियां होंगी वो नीचे गिरेंगी, झड़ेंगी, सॉइल में मिलेंगी, फिर सॉइल में वो वहाँ डिकम्पोज होगी और न्यूट्रिएंट रिलीज हो जाएंगे। वो न्यूट्रिएंट नीचे ज़मीन में पानी के साथ नीचे जाएंगे और फिर वो जड़ें वापस एब्जॉर्ब करके फिर साइकिल में ले आएंगे। तो इस टाइप से दो टाइप के वहाँ न्यूट्रिएंट साइकिलिंग हो जाती है। यहाँ पर अपन को सॉइल में ज़्यादा न्यूट्रिएंट साइकिलिंग की पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप में से ज़्यादातर लोगों का एनवायरमेंटल साइंस होगा या एनवायरमेंटल वाला जो पार्ट है, एनवायरमेंटल इकोलॉजी, उस पार्ट पे अपन जो डिफरेंट टाइप की साइकिल पढ़ते हैं जिसमें कार्बन है, नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, ये जो साइकिल होती है वही यहाँ पर पढ़ना है और आपको ज़्यादा डिटेल में कुछ पढ़ना नहीं है। अपना मेन जो पार्ट है वो है प्रॉपर्टी ऑफ सॉइल। अब केवल सॉइल प्रॉपर्टी पे आपके क्वेश्चन आए, इस बात पे हम लोगों को थोड़ा थोड़ा दिक्कत थी। उम्मीद बिल्कुल नहीं है कि केवल आपकी सॉइल प्रॉपर्टी से क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि इससे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। मीन्स क्वेश्चन का जो एरिया है वो काफ़ी बड़ा है, सिलेबस में कम दिया गया है। तो हालांकि इसे देखते हुए आपके सिलेबस को थोड़ा बढ़ा दिया गया है, लेकिन जितना बढ़ाना था उतना नहीं बढ़ाया। उसके पीछे रीज़न यही था कि एक तो टाइम का कंस्ट्रेंट है उससे ज़्यादा आपको दिया नहीं जा सकता क्योंकि आपके पास वन मंथ है। अगर सॉइल आपको थोड़ा डिटेल हो जाएगी, अगर सबको डिटेल करूँगा तो फिर आपका सिलेबस थोड़ा बढ़ जाएगा और उसका रिजल्ट होगा कि Forestry तो अच्छा हो जाएगा, लेकिन अदर जो सब्जेक्ट है उस पर आपको डैमेज हो सकता है। सेकेंड थिंग है कि अगर अपना एग्ज़ाम एक्सटेंड होता है तो ये जो कुछ चीज़ें बचेंगी, खासकर जो एसिडिटी और एल्कलिनिटी से जो रिलेटेड है पीएच से, उन चीज़ों को डिस्कस कर लेंगे। कहीं कहीं ना कहीं जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे वहाँ पर वो पार्ट को कवर करने की कोशिश करेंगे। तो आगे चलते हैं। तो सबसे पहले तो अपना जो मुद्दा आता है वो आता है कि आखिर ये जो सॉइल है अपनी, वो सॉइल होती क्या है। टॉपिक भले ही अपना फॉरेस्ट सॉइल हो, लेकिन वो सॉइल फॉरेस्ट एरिया में है या नॉर्मल है तो सॉइल से ही रहा। तो आपको मालूम है कि जो अपना अर्थ है उसका जो अपर क्रस्ट वाला पार्ट है, ये वाला, तो ये अपना अर्थ क्रस्ट का अपर में अपर मोस्ट जो पार्ट है जो कि लूज मैटर है, मतलब लूज जो सरफेस है जो बहुत आसानी से लूज है क्रस्ट का, उसे हम बोलते हैं सॉइल। अब ये नॉर्मल है सॉइल, तो इसको क्योंकि इस पर खेतीबाड़ी करते हैं तो इस सॉइल का एक जो कॉमन नाम है वह है arable soil. Arable soil, arable का मतलब जिस पर एग्रीकल्चर वगैरह काम करते हैं। अब अगर इसी सॉइल पे आपका जो वेजिटेशन खड़ी हुई है, फॉरेस्ट खड़ा हुआ है, तो हम उसे क्या बोलेंगे, Forest soil. अगर ये समुद्र के अंडर है तो फिर अपन बोलेंगे मैराइन सॉइल। तो जिस टाइप की वो सरफेस वही है, अर्थ क्रस्ट वही है, लूज सॉइल है, बस वहाँ पर किस टाइप की कंडीशन है उसके हिसाब से अपन उसे डिफाइन कर सकते हैं। हालांकि आपको ये एरेबल सॉइल जो है ये टर्म याद रखना है क्योंकि ये काम का है, आपके नोट्स में नहीं है तो इसे लिख लें साइड में, बस टर्म लिख लो क्योंकि पूरे शब्द का ही गेम है ये। यहाँ पर आपके सॉइल की जो डेफिनेशन है इससे तो क्वेश्चन जनरली नहीं बनते हैं, लेकिन जो क्वेश्चन आता है वो ये है कि जो सॉइल है एक लैटिन टर्म है, इस पर स्टार लगा लो। सॉइल एक लैटिन टर्म है जिसका मतलब होता है सोलम, यानी कि यानी कि एक्चुअल में एक लैटिन टर्म सोलम है उससे निकल के बना है ये सब, जिसका मतलब होता है फ्लोर या बेस या सरफेस। जो आप जिस पे खड़े हुए हो, जिस सरफेस पे आप खड़े हुए हो, उसे लैटिन में बोला जाता था सोलम। तो फिर वो सोलम जो है वही बाद में समय के साथ साथ मॉडिफाइड होते होते आज के टाइम पे सॉइल हो गया। तो क्वेश्चन क्या आएगा कि जो सॉइल है वो एक लैटिन टर्म है और सॉइल का लैटिन में मतलब होता है सोलम। ये दोनों ही चीज़ें पूछी जा चुकी हैं। अब जो सॉइल की बात हो गई तो इससे लिंक तीन तीन शब्द और हैं। उनमें पहला आता है पीडोन, दूसरा है पीडोलॉजी और तीसरा है एडाफोलॉजी। तो पहले समझते हैं कि आखिर ये पीडोन क्या है। आपकी जो सॉइल है काफ़ी लंबा एरिया है आपके पास, पूरे इंडिया का अगर एरिया ले लो आप, तो क्या आप पूरे एरिया को एक साथ स्टडी कर सकते हो? नहीं, करना पॉसिबल नहीं है। तो आप क्या करोगे कि आपका जो भी एरिया है, कोई एक होमोजीनस एरिया ले लो, उसका एक छोटा सा पार्ट ले लोगे जो थ्री डी में हो।
वो एक आइडियल पार्ट छोटा सा ले लिया जिसकी आप स्टडी करोगे। थ्री डी का क्यों बोल रहा हूँ कि जिसमें लंबाई चौड़ाई गहराई तीनों चीज़ें हों। तो जो आपका एक सॉइल प्रोफाइल जो आपने निकाल लिया, ये, ये जो हिस्सा है इसको अपन बोलते हैं पीडॉन। अब इसका हमारे लिए क्या पर्पज है, यानी कि पीडॉन का हमारे लिए क्या इम्पोर्टेंस है, क्योंकि इस एरिया की अगर सॉइल के बारे में समझना हो तो इसका एक छोटा सा पार्ट निकाल लिया और इस पार्ट की अगर हम स्टडी करेंगे तो इसके जो कैरेक्टर होंगे, जो इसमें लेयर लेयर होंगी, यहाँ मीन्स इसके जो छोटे से पार्ट के जो कैरेक्टर होंगे वो इस पूरे एरिया की सॉइल के कैरेक्टर होंगे। तो ये हमें थोड़ा हेल्प कर देता है। तो आपको समझ में आना चाहिए कि आखिर ये पीडोन होता क्या है। दूसरा जो टर्म था वो है पीडोन से बना है पीडोलॉजी, मतलब पीडोन की स्टडी। शब्द पे ध्यान देना क्योंकि पूरा गेम ही शब्द का है। ये जो टर्म है पीडोलॉजी, इसका शब्द किससे बना, एक है पीडोन, पीडोन का मतलब होता है सॉइल अर्थ, और लॉगोस का मतलब होता है लॉजी। एक बात और बता दूं यहाँ पर कि आपको अक्सर इस टाइप के क्वेश्चन आ जाएंगे कि ये है, कोई एक शब्द दे दिया कि ये है, क्या है, ये लैटिन टर्म है या ग्रीक टर्म है, इस टाइप के क्वेश्चन आ जाते हैं। तो देखो जिसके भी पीछे लॉजी लगा हो, लॉजी लगा हो या लॉगी लगा हो, तो ये लॉजी या लॉगी जो होते हैं वो ग्रीक होते हैं। जिसके पीछे भी ऐसा समझ लो कि जिसके आगे जिसके पीछे जी लग गया वो सबके सब ग्रीक होते हैं। जैसे सॉइल है, सॉइल सोलम से बना वो लैटिन है, उसमें लॉजी लॉगी नहीं लगा है। लेकिन पीडोलॉजी है, इडेफोलॉजी, तो ये दोनों के दोनों ग्रीक वर्ड है। ये ग्रीक वर्ड पर स्टार लगा लो, ये दोनों ही पूछे जा चुके हैं कि पीडोलॉजी क्या है, एडेफोलॉजी क्या है। अब पीडोलॉजी क्या है, आपका जो पीडोन है ये तो आपको समझ में आ गया कि ये पीडोन है। तो ये जो पीडोन है ये कैसे बना, मतलब इसका जन, जेनेसिस कैसे हुआ, इसका सॉइल फॉर्मेशन कैसे हो रहा है, इसकी प्रॉपर्टी क्या है, और उसके बेस पे फिर अपन जो इंडिया के डिफरेंट टाइप के जो पीडोन होंगे, क्योंकि राजस्थान का पीडोन जो होगा वो यूपी के पीडोन से अलग होगा और एमपी का अलग होगा, तो डिफरेंट टाइप के पीडोन्स को क्लासीफाई करना, इस सब की जो स्टडी है उसको बोलते हैं पीडोलॉजी। सेम काम अपन करेंगे, लेकिन वहाँ यहाँ पीडोलॉजी में जो सॉइल को हम क्लासीफाई कर रहे हैं, जेनेसिस कर रहे हैं, यहाँ पर अपना जो दिमाग है, अपन दिमाग से ये नहीं देख रहा है कि सॉइल को किस टाइप से यूटिलाइज करेंगे। यहाँ पर अपना पर्पज जो है वो ये देखना है कि आखिर ये सॉइल कैसे डेवलप हुई है। लेकिन सेम काम करें, लेकिन वहाँ पर अपना जो बेसिक एम होगा वो ये होगा एग्रीकल्चर क्रॉप से रिलेटेड।
तब हम उसे बोलते हैं एडेफोलॉजी। एडेफस का भी मतलब सेम होता है सॉइल या ग्राउंड, और लॉगी का मतलब स्टडी। तो ये दोनों बिल्कुल ऐसे हैं, एक ही हैं, बस दोनों के ब्रेन की जो एम है वो डिफरेंट है। पीडोलॉजी में जहाँ अपन ये सोचते हैं कि अच्छा ये सॉइल कैसे बनी है, कैसे बनी होगी, इसमें ऐसी लेयर है तो क्यों है, और आखिर यूपी की पीडॉन राजस्थान की पीडॉन आपस में डिफ्रेंशिएट कैसे है। जबकि जो एडेफोलॉजी में जो एडाफोलॉजिस्ट होगा वो क्या करेगा, वो ये देखेगा कि अच्छा राजस्थान की सॉइल ऐसी है तो इसकी प्रोडक्टिविटी जो है वो एग्रीकल्चर कौन सी क्रॉप के लिए ज़्यादा बेटर होगी, या जो एग्रीकल्चर क्रॉप के लिए क्या चाहिए और इसमें क्या क्या है। तो कहने का मतलब है कि यहाँ पर वो स्टडी करेगा सॉइल की, लेकिन यहाँ उसका क्लासिफिकेशन वगैरह ये सब पर्पज़ ज़्यादा नहीं होंगे। उसके दिमाग में जो मेन एम होगा वो होगी एग्रीकल्चर क्रॉप। वो सॉइल की स्टडी इसलिए कर रहा है जिससे कि एग्रीकल्चर क्रॉप को सपोर्ट कर सके। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आप जॉब कर रहे हो, एक होता है जॉब इसलिए कर रहे हो क्योंकि आपको जॉब में मज़ा आता है, दूसरा आप जॉब इसलिए कर रहे हो क्योंकि आपको फैमिली चलानी है। जॉब दोनों में कर रहे हो लेकिन एम डिफरेंट है। यहाँ पर ज़्यादा आपके एग्जाम में ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, यहाँ दोनों में लगभग एक से आएंगे और एक से जो सेंटेंस आते हैं वो एक से ही आते हैं, और उनमें पीडोलॉजी या एडेफोलॉजी में एक कुछ टर्म दे दिया होगा उन्होंने। तो यहाँ पर आपको एक तो समझ में आया पीडोन क्या होता है, दूसरा समझ में आया पीडोलॉजी क्या होता है, और तीसरा समझ में आया एडेफोलॉजी क्या होता है। अब ठीक है जो भी है, लेकिन ये जो अपनी सॉइल बनी है जिसकी अपन स्टडी कर रहे हैं, ये एक दिन में तो नहीं बनी होगी। स्टार्टिंग में क्या होंगी, कभी चट्टानें रही होंगी, बाद में चट्टानें टूट टूटी होंगी, इसे बोलते हैं अपन वेदरिंग होना, छोटे छोटे टुकड़ों में बनी होंगी। तो ये जो टुकड़े बने होंगे बाद में भी और टुकड़े हुए होंगे तब ये सॉइल बनी होगी। तो ये जो बीच की स्टेट है इसे क्या बोलते हैं अपन, इसे बोलते हैं रेगोलिथ। एक टर्म और छूट गया, वो था सोलम। देखो ये जो रॉकी है, रेगोलिथ टर्म वो थोड़ी रॉकी से रिलेटेड है। ये जो चट्टान है, अगर आप इसे स्ट्रक्चर में देखोगे कि अगर ये सॉइल का, अगर अपना ये पीडोन है तो सॉइल की जो ऊपर की रॉक थी वो धीरे धीरे टुकड़े में होकर के छोटे टुकड़े में हुई, लेकिन ये बीच पूरी चट्टान ही है नीचे। बाद में जब ये छोटे छोटे टुकड़ों में पीस में डिवाइडेड हो जाएगी तो यहाँ की जो है बड़ी बड़ी चट्टान वो छोटे छोटे में बट रखी होंगी, लेकिन अभी ये मैन है। तो यहाँ पर बाद में आगे जब चलेगा तो पता पड़ेगा कि ये पूरी की पूरी मिट्टी बन चुकी है, यहाँ छोटे छोटे पीसेस हैं अभी, और यहाँ अभी बड़े बड़े पीसेस हैं, और सबसे नीचे बड़ी रॉक है। तो सॉइल है वो धीरे धीरे ऊपर से नीचे की तरफ डिसइंटीग्रेट हो रही है, पत्थर जो है नीचे की तरफ जाते जा रहा है। तो क्योंकि ऊपर का जो पार्ट है यहाँ पर तो अच्छी खासी सॉइल बन चुकी है, तो इसलिए इसे भी अपन बोल देते हैं सोलम, और जो नीचे का जो पार्ट है इसे बोल देते हैं रेगोलिथ।
यानी कि थोड़ा रेगोलिथ का मतलब ऐसा हुआ है जैसे ये वाला पार्ट है जिसमें जो बड़े चट्टान तो नहीं है लेकिन बिल्कुल छोटी भी अभी मिट्टी भी नहीं बना, ये बड़ी चट्टान और मिट्टी के बीच की स्टेज में है। रेगोलिथ के साथ एक टर्म और आ जाता है, वो है अपना सॉइल प्रोफाइल। अक्सर क्वेश्चन आपसे इस पर आ जाएंगे सॉइल प्रोफाइल पे कि उसमें A layer, O layer, B layer. अब क्योंकि जो जिन्होंने सॉइल को पहले से नहीं पढ़ा उन्हें ये ए बी सी डी में कुछ पल्ले नहीं पड़ पाता कि ये आखिर बकैती चल क्या रही है। तो जैसे मैंने आपसे बोला कि ऊपर से ये पूरा पूरा डिसइंटीग्रेशन चल रहा है रॉक का और नीचे अभी तक बेड रॉक पड़ी होंगी। स्टार्टिंग में जो सॉइल है यानी कि स्टार्टिंग में जो अपनी रॉक्स है वो धीरे धीरे टुकड़ों में बटी होंगी, रेगोलिथ बना होगा, फिर अपना सॉइल वगैरह बनना शुरू हुआ होगा। तो इस टाइप से प्रोसेस चल रहा होगा। बाद में कुछ सॉइल की और फॉर्मिंग प्रोसेस आएंगी जिसकी आ, आ, इसके आगे की स्लाइड में पढ़ेंगे, तब वहाँ पर आप पढ़ोगे कि आखिर ये जो सॉइल प्रोफाइल है वो कैसे बनता है। एलुविएशन, आइलुविएशन जो सॉइल फॉर्मिंग मतलब प्रोसेस है उन्हें पढ़ोगे। उसका रिजल्ट ये होता है कि अपनी जो सॉइल है वो एक सी ना होकर के वो डिफरेंट लेयर में बढ़ जाती है। ये जो लेयर है हॉरिजन बोलते हैं, इनका मतलब क्या है कि एक टाइप से हॉरिजॉन्टल लेयर, डिफरेंट डेप्थ पर डिफरेंट टाइप की लेयर हो जाती है। इनकी मोटाई है, जो लंबाई है अलग अलग हो सकती है, वो अपने लिए मतलब नहीं है। लेकिन मतलब ये है कि अगर आपने एक पीडॉन ले लिया तो वहाँ पर अपन को इस टाइप के सॉइल के जोनेशन मिलेंगे। सबसे जोनेशन अपने लिए मतलब कि सबसे जो अपने टॉप का लेयर होगी, ये वाली लेयर, जब भी आप कहीं मिट्टी पे जाओगे तो सबसे जो टॉप की जंगल में अगर अपन जा रहे हैं तो सबसे ऊपर की होगी, उसमें क्या होगा, वो ऊबड़ खाबड़ दुनिया भर की पुरानी पत्तियां पड़ी हैं, लकड़ी पड़ी है, धूल धक्कड़ दुनिया भर की पड़ी है। तो जो बिल्कुल टॉप की होगी उसे बोलते हैं ओ हॉरिजन। इनके नाम याद रखना क्योंकि क्वेश्चन इनके इसी से आते हैं। सबसे जो टॉप की है इसे बोलेंगे ओ हॉरिजन, ओ लेयर। ये ओ का क्या मतलब है? ओ का मतलब है ऑर्गेनिक। ऑर्गेनिक से सेंस है क्योंकि ये जो ऊपर की है, जैसे पेड़ों की पत्तियां पड़ी हैं, पत्तियां भी छोटी छोटी टुकड़ों में टूट गई हैं, डिकम्पोज होना शुरू हो गई, सड़ रही हैं, गल रही हैं, लेकिन ये वहाँ पड़ी हुई है, जैसे अपन बोलते हैं ह्यूमस वगैरह बोल देते हैं। तो ये सबका सब ऊपर ही पड़ा हुआ है, तो क्योंकि ये सबका सब ऑर्गेनिक मैटर है इसलिए इसे बोल दिया ओ लेयर। अगर ओ लेयर के बारे में थोड़ा और बोलें तो ये अपन को जो लीफ लीफ लिटर वगैरह मिल रहा था, ये कहाँ मिलेगा आपको? फॉरेस्ट में। तो ये ओ लेयर जो है वो फॉरेस्ट सॉइल में तो मिलता है, लेकिन आप किसी अगर खेत में चले जाओगे तो आपको ये ओ लेयर ना मिले। तो जो ओ लेयर है वो एरेबल लैंड, एरेबल मतलब एग्रीकल्चर वाली लैंड में आपको ओ लेयर नहीं मिलेगी, इस बात को याद रखना है, स्टार लगा लो। ओ लेयर केवल फॉरेस्ट सॉइल में मिलेगा, ओ लेयर एरेबल सॉइल में नहीं मिलता है।
इसके बाद जो दूसरी प्रोफाइल आएगी उसके बाद नीचे ओ के नीचे जो आती है लगी हुई है, उसे बोलते हैं ए हॉरिजन। अब आपको ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, ए को फिर बाद में भी डिवाइड कर देते हैं, A one, A two, A three, जैसे ए वन है, ए टू है, ए थ्री है, वैसे ही ओ को भी कर देते हैं, ओ वन है, ओ टू है। अब इतने मैंने वही बोला कि आपको इतनी डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना याद सब समझ सकते हो कि जो ए लेयर है इसी की जो लोअर पार्ट है, ये जो ई हॉरिजन है, ये ई हॉरिजन कुछ अलग से नहीं है। ये ए, ए जो लेयर है वो यहाँ से लेकर के लगभग यहाँ तक होती है। अब होता क्या है कि ऊपर से पहले ई को बाद में डिस्कस करेंगे, पहले बी लेयर समझते हैं। तो ए लेयर के बाद क्या आएगी नीचे B layer, A, A, A B C D में ए के बाद बी आता है, तो यहाँ पर बी आ गई। तो ए लेयर में तो मेनली अपनी सॉइल होगी, बी लेयर में सॉइल के साथ हल्के छोटे मोटे थोड़े बहुत पत्थर वगैरह कुछ हो सकता है। इसके बाद उसके नीचे आएगी वो, वो है अपनी सी लेयर, यानी कि सी हॉरिजन। सी हॉरिजन वो होगी कि जहाँ पर अभी पत्थर जो है वो थोड़े बड़े-बड़े पत्थर भी मिल सकते हैं। यहाँ की जो रॉ, रॉक जो है यानी कि जो पेरेंट मटेरियल है वो अभी भी डिकम्पोज बिल्कुल सॉइल में कन्वर्ट नहीं हुआ है, लेकिन अभी भी काफ़ी वहाँ पर अवेलेबल है। और उसके नीचे की जो लेयर है इसे बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर अभी भी पेरेंट मटेरियल यानी कि रॉक पड़ी हुई है, तो इसे बोलते हैं आर हॉरिजन। आर का मतलब क्या हुआ, रॉक। तो आपको ऊपर से याद रखना है कि ऊपर सबसे पहले ओ आता है, फिर आता है ए, फिर आता है बी, फिर आता है सी और फिर आता है आर. इस टाइप से आपकी सॉइल प्रोफाइल में पांच लेयर बेसिकली बनती हैं। अब यहाँ पर कुछ और चीज़ें भी जुड़ी हुई हैं, जैसे कि जो अपना ए लेयर है, आपको यहाँ पर नाम याद नहीं रखना है, बस थोड़ा कॉमन सी चीज़ समझो। तो जो ए लेयर है उसको यहाँ पर डिफ्रेंशिएट करेंगे ए वन में, ए टू में, ए थ्री में। अब क्योंकि बरसात का पानी हो रहा है, अदर पानी है, तो पानी तो ऊपर से नीचे जा ही रहा है। तो जब ऊपर से पानी नीचे परकुलेट होगा तो वो परकुलेशन के साथ अपने साथ क्या लेके जाएगा, वो अपने साथ लेकर के जाएगा ऊपर से नीचे मिनरल्स, ऊपर से न्यूट्रिएंटों को वो नीचे को लेके जा रहा है। तो जो न्यूट्रिएंट नीचे को जाएंगे उसका रिजल्ट क्या होगा, जो न्यूट्रिएंट ए लेयर में होंगे वो कुछ टाइम बाद पहुंच जाएंगे बी लेयर में, बी के ऊपर वाले सरफेस में। तो यहाँ जो ए थ्री में जो न्यूट्रिएंट होंगे वो कुछ टाइम बाद बी की जो अपर सरफेस है उसमें पहुंच जाएंगे। तो न्यूट्रिएंट का ऊपर की सरफेस से नीचे की तरफ मूव करना, तो इसको बोलते हैं, एक प्रोसेस है जिसको बोला जाता है इलुविएशन, ये ई से मतलब हुआ एग्जिट। यहाँ पर अपनी ए की जो ए थ्री लेयर है उससे बी की जो अपर लेयर है उसकी तरफ न्यूट्रिएंट मूव करते हैं, यानी कि ए लेयर से न्यूट्रिएंट नीचे की तरफ बी लेयर की तरफ मूव कर रहे हैं। तो ए लेयर और बी लेयर के जो बीच का जोन जिसमें ये जो इल्यूविएशन की प्रोसेस है वो सबसे तेज है, उसको एक अलग ही हॉरिजन का नाम दे देते हैं। सभी नहीं देते हैं लेकिन कभी-कभी किताबों में आ जाता है। तो यहाँ जो ई हॉरिजन है ये कोई स्पेसिफिक हॉरिजन नहीं है, लेकिन क्योंकि कुछ बुक्स में ऐसा दे देते हैं फिर आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए यहाँ स्पेसिफिकली पिक्चर ही ऐसी डाली गई जिसमें ई हॉरिजन दिया गया है। अगर आप इसे कभी पिक्चर बनाओगे और ई हॉरिजन अगर डायग्राम में नहीं बनाओगे तो कोई पूछेगा नहीं, क्योंकि ये एक्चुअल में एग्जिस्ट ही नहीं करती, मतलब वैसे नहीं करती, वो ए का और बी के बीच का पार्ट है। तो ये क्या रहा, ई हॉरिजन। तो आपको समझ में आएगा सबसे ऊपर पे ओ है, फिर ए है, फिर बी है, फिर सी है और नीचे आर. अब यहाँ पर दो टर्म और है, एक है सोलम और दूसरा रेगोलिथ, जिसको अभी नहीं बताया गया था। यहाँ पर जो ऊपर से लेकर के बी हॉरिजन तक ये जो पार्ट है, यहाँ की जो सॉइल है वो पूरी तरह से सॉइल में कन्वर्ट हो चुकी है, इसलिए उसके लिए एक टर्म यूज किया जाता है, उसे बोलते हैं सोलम। लेकिन यहाँ पर सी को क्यों नहीं सोलम में बोला, क्योंकि सी में अभी पेरेंट मटेरियल के बड़े-बड़े रॉक हैं, ये पूरी तरह से सॉइल में कन्वर्ट नहीं हुआ है। लेकिन दूसरा टर्म है जिसे बोलते हैं रेगोलिथ। रेगोलिथ में यहाँ से लेकर के यहाँ तक का पार्ट को कवर किया गया है, जो अपने यहाँ पर पिक्चर में बोल रहे थे रेगोलिथ, मतलब वो क्या है कि ना तो पूरी तरह से रॉक है ना सॉइल है, बीच की जो स्टेज है उसे रेगोलिथ बोल रहे थे। तो वही ये कंडीशन में ले रहे हैं कि यहाँ से यहाँ से लेकर के यहाँ तक के सॉइल प्रोफाइल को भी अपन रेगोलिथ में कंसीडर कर रहे हैं। अब यहाँ पर आपका प्रोफाइल तक का पार्ट कवर हो गया, तो अपन इस पर कंपोजिशन और देख लेते हैं कि आखिर जो सॉइल है वो किस किस से मिलके बनी होती है, खासकर उसके ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक पे क्वेश्चन आ जाते हैं। अगर अपनी टोटल सॉइल को देख लिया जाए तो लगभग उसका 50% तो पार्ट बनाता है सॉलिड वाला पार्ट, और 50% है वो है हवा पानी। इसमें देखो 50% है सॉलिड, सॉलिड और 50% है हवा पानी। अब हवा पानी जो है मतलब वाटर और ये, इनको ये मान के चलते हैं कि ये दोनों 25-25 है, क्योंकि अगर किसी की सॉइल में आपने पानी ज़्यादा डाल दिया तो हवा कम हो जाएगी, पानी कम हो गया तो हवा बढ़ जाएगी। तो इस टाइप से ये ऊंच नीच चलती रहती है। तो इन्हें जनरली जब भी इस टाइप का फिगर बनाया जाता है तो यहाँ इस टाइप का डिनोट कर देते हैं, मतलब ये ऊंच नीच चलती रहती है इनमें, लेकिन ये ऑलमोस्ट 50% पार्ट बना देते हैं और सॉलिड बनाता है 50% पार्ट।
अब सॉलिड में भी दो पार्ट होते हैं, एक होता है इनऑर्गेनिक कंटेंट यानी कि जो अपने मिनरल्स हैं, जैसे अपने आयरन है, कैल्शियम है, फास्फोरस है, पोटास है, तो ये क्या मिनरल वाला पार्ट है। दूसरा है ऑर्गेनिक पार्ट। ऑर्गेनिक में क्या है, कार्बन के जो दुनिया भर के सेलुलोज है, लिग्निन है, ये सारी जो चीज़ें पड़ी है। आप जो हरी खाद डालते हो वो क्या है, ऑर्गेनिक है। तो ऑर्गेनिक जो है वो बनाता है ऑलमोस्ट पाँच परसेंट और पैंतालीस परसेंट जो पार्ट है वो बनाता है अपना ये मिनरल्स। तो ये जो कंपोजिशन वाला पार्ट है ये आपको समझ में आ गया होगा। इस पे एक क्वेश्चन देखेंगे फिर आगे चलेंगे। यहाँ पर क्वेश्चन था कि development of soil from parent rock is termed as. Parent rock से सॉइल का जो डेवलपमेंट है उसे क्या बोलते हैं? पीडोजेनेसिस, एडेफोट्रोपिज्म, एडेफिक क्लाइमैक्स, ओडोफिक। तो ये अपना है पीडोजेनेसिस। पीडोजेनेसिस मतलब पीडो का मतलब क्या हुआ अपना, पीडोन यानी कि सॉइल, और जेनेसिस मतलब उत्पत्ति होना, उत्पन्न होना। तो पेरेंट मटेरियल यानी कि रॉक से सॉइल का जेनेसिस को क्या बोलेंगे, या तो इसे बोल सकते हैं अपन पीडोजेनेसिस या फिर बोल सकते हैं एडेफोजेनेसिस। सेम थिंग है, जेनेसिस का मतलब जनरेशन, एडेफो मतलब सॉइल, या पीडो मतलब सॉइल। तो पहले हिस्से में अपन ने ये समझ लिया कि आखिर ये जो सॉइल है वो है क्या, और सॉइल मतलब जो पीडोन है, पीडोलॉजी है, एडेफोलॉजी है, ये सारी चीज़ें हैं क्या, सॉइल प्रोफाइल वगैरह है, इन चीज़ों का पूरी देख चुके हैं। अब इस सब्जेक्ट का जो दूसरा हिस्सा है उसमें अपन ये देखेंगे कि आखिर ये सॉइल का फॉर्मेशन बनता कैसे है, यानी कि सॉइल बनती कैसे है। और फिर लेटर पार्ट में अपन डिस्कस कर लेंगे अगले पार्ट में, जिसमें करेंगे सॉइल का क्लासिफिकेशन। अब यहाँ पर जो है पार्ट में, इसमें क्या देखेंगे, सॉइल को बनाना। तो सॉइल बनेगी कैसे, सबसे पहले तो अपने पास आएंगी चट्टानें, फिर चट्टानें जो हैं वो टूटेंगी, तो टूटना मतलब उनकी वेदरिंग। तो यहाँ पर अपन इन्हें एक एक करके डिस्कस करेंगे। पहले अपन थोड़ा रॉक के बारे में डिस्कस कर लेंगे, फिर इनकी जो वेदरिंग की प्रोसेस है, जो फिजिकल केमिकल बायोलॉजिकल वेदरिंग है उसे देखेंगे। फिर इसके बाद क्योंकि रेगोलिथ के बारे में आप जानते हो कि रेगोलिथ क्या है, तो इस पर डिस्कस कुछ करना नहीं है। फिर आएगा अपना सॉइल फॉर्मिंग प्रोसेस। केवल जो बड़ी चट्टान है उसको छोटे-छोटे पीस में बारीक कूट देने से मिट्टी नहीं बन जाती है। वो बारीक तो आपने देखा होगा कि आजकल जो रेत बनाते हैं तो जो अपनी ग्रेनाइट की बड़ी-बड़ी चट्टानें होती हैं उनको क्रेशर में डाल करके रेत बना दी जाती है, आर्टिफिशियल जो सैंड बनाते हैं, तो इस टाइप से बना दी जा सकती है। ऐसी भी मिट्टी बनाई जा सकती है, लेकिन इसका मतलब वो नहीं कि वो एक्चुअल में सॉइल हो गई। उसमें आप अगर कोई वीट लगा दोगे तो वो ग्रो कर जाएगा। हाँ, केवल छोटे-छोटे पीस में बनने से वो मिट्टी नहीं बन जाती है। छोटे-छोटे पीस में तो अपने राजस्थान की जो रेत है वो भी बनी है, लेकिन वो उसमें कुछ उगता नहीं है क्योंकि वो सॉइल नहीं है, वो रेत है।
तो उसका फिर सॉइल में ट्रांजिशन होना, मतलब वेदरिंग के बाद उसका सॉइल फॉर्मेशन होना। तो सॉइल फॉर्मेशन के लिए कुछ फैक्टर आएंगे और फिर ऐसे कौन सी प्रोसेस है जिसके थ्रू ये जो वेदर्ड मटेरियल है यानी कि जो रेगोलिथ है वो सॉइल में कन्वर्ट होता है। तो ये जो प्रोसेस है इसको डिस्कस करेंगे। इसके बाद फिर अपना आएगा सॉइल, जिसमें अपन उसकी जो फिजिकल, केमिकल और बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज़ हैं उनको डिस्कस कर लेंगे और फिर अगले पार्ट में चले जाएंगे इसके क्लासिफिकेशन पर। तो सबसे पहला जो पार्ट आएगा इसमें मतलब वो है अपना रॉक। सबसे पहले तो डिस्कस करेंगे रॉक को। अब रॉक के बारे में बात की जाए तो आप लोगों ने जनरली जो अपने जियोग्राफी वाला है या जीएस का जो पार्ट है जनरल स्टडीज़ का, उसमें पढ़ा होगा कि रॉक्स तीन टाइप की होती है, जिसमें एक होती है इग्नियस, दूसरी होती है मेटामॉर्फिक और तीसरी होती है सेडिमेंट्री। यहाँ पर जो अपनी इग्नियस है उसके देख लेते हैं। आपने इसमें पढ़ा होगा कि इग्नियस के दो टाइप होते हैं, वैसे तीन टाइप होते हैं उसके। एक वो है जो अपना नीचे होगा क्या, मैग्मा, इसको याद रखना ये मैग्मा जो मोल्टेन मटेरियल है, पिघला हुआ जो मटेरियल है वो क्या है, मैग्मा। और जब ये ऊपर निकल आता है तो इसे बोला जाता है लावा। लावा और मैग्मा में यही फ़र्क होता है कि मैग्मा अंदर बोला जाता है, लावा बाहर आ जाता है, बाहर का मटेरियल। तो हालांकि इनके केमिकल में थोड़ा चेंज हो जाता है, टेम्परेचर में चेंज, केमिकल में भी चेंज होता है इनके में। तो मैग्मा लावा का मतलब समझ में आ गया। अब जब ये ऊपर निकल आता है तो ऊपर आकर के ठंडा हो जाता है और वहाँ पर एक चट्टान की निर्माण कर देते हैं। इसे बोलते हैं अपन एक्सट्रूसिव, यानी कि बाहर की रॉक, यानी कि वॉल्केनिक रॉक। कभी-कभी होता है कि ये जो मैग्मा है उसे निकलने का रास्ता नहीं मिल पाता है और वो अंदर ही अंदर पड़ा पड़ा ठंडा हो जाता है धीरे धीरे और अंदर ही अंदर एक चट्टान बना लेता है। बाद में जब इरोजन से ऊपर की मिट्टी उड़ जाती है तो ये बाहर दिखने लगता है। तो ये जो रॉक है जो अंदर ही अंदर रह जाता है इसे बोलते हैं इंट्रूसिव, यानी कि प्लूटोनिक रॉक। ये प्लूटोनिक जो है ग्रीक वगैरह है उनका देवता था। तो जैसे अगर अपन कोई भी आजकल डिस्कवरी करते हैं तो अपनी जो मैथोलॉजी से है, जैसे अपने प्रधानमंत्री हैं, तो ये जो प्रधानमंत्री ये टर्म जो है प्रधानमंत्री ये कहाँ से लिया है, ये कहीं ना कहीं अपने एंशिएंट इंडिया से चल रहा है कि राजा के नीचे जो मंत्री परिषद होती थी उस मंत्री परिषद का जो हेड है वो प्रधानमंत्री हुआ करता था। तो वैसे ये है कि जो टर्मिनोलॉजी चलती है तो जो वेस्टर्न ने ये चीज़ें खोजी हैं तो फिर वो अपने पुराने मैथोलॉजी को लेके चलते हैं। तो उन्होंने उनका प्लूटोनिक एक देवता होता था, जैसे अपने यहाँ स्टोरी में होता था रावण के दो भाई अहि रावण मही रावण, जो कहाँ रहते थे, ज़मीन के अंदर पाताल लोक में। तो वैसे ही उनका एक देवता हुआ करता था प्लूटोनिक, एटलस की तरह। प्लूटोनिक वो देवता था जो अंदर रहता था ज़मीन के अंदर, तो उन्होंने इसकी नीचे की रॉक को नाम दिया गया प्लूटोनिक रॉक या इंट्रूसिव रॉक। अब इनके एग्जाम्पल होंगे।
जो अपना जो ग्रेनाइट है वो है इंट्रिंसिक यानी कि प्लूटोनिक रॉक। इसे ग्रेनाइट क्यों बोलते हैं? आपने अक्सर देखा होगा जो अपनी किचन में जो स्टोन लगा होता है वो ग्रेनाइट का होता है, क्योंकि ये जो है अंदर ये सिर्फ ठंडा धीरे धीरे होता है क्योंकि टेम्परेचर तेज़ी से लॉस नहीं कर पाते हैं। तो ये जो लावा है उसको काफ़ी ठंडा होते समय बहुत अच्छा खासा टाइम मिल जाता है। तो इसके जो मिनरल्स है वो आराम से इकट्ठे इकट्ठे होकर ग्रेन से फॉर्मेशन कर लेते हैं। तो जो ग्रेन फॉर्मेशन हो जाते हैं तो जब अपन इसके स्लैब बनाते हैं तो स्लैब में ऐसे ग्रेन ग्रेन से दिखने लगते हैं, डिजाइनिंग सी दिखती है, इसलिए इसे बोलते हैं ग्रेनाइट। जबकि जो बाहर लावा आ जाता है वो बहुत तेज़ी से हवा में कांटेक्ट में आ जाता है, तो तेज़ी से हीट को लॉस कर देता है। तो ये जल्दी ठंडा होता है तो इसमें ग्रेनाइट मतलब ग्रेन का फॉर्मेशन होना इसके लिए पॉसिबल नहीं हो पाता है, तो ये थोड़ा टूट भी जाता है और एक, एक सा होता है, तो इसे हम बोलते हैं बेसाल्टिक। बेसाल्ट यानी कि यहाँ जैसे कि ग्रेनाइट रॉक है, इसका एग्जाम्पल है बेसाल्ट रॉक। यही बेसाल्ट रॉक है जिसको रैगर भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि अपनी जो ब्लैक सॉइल है वो इसी से बनती है और ब्लैक सॉइल को भी रैगर सॉइल बोलते हैं। ये कई बार क्वेश्चन आ चुका है कि रैगर किसे बोला जाता है, तो वो ब्लैक सॉइल को बोला जाता है। अब इसकी हाइपोबेसल जो बनती है कि कभी-कभी वो नीचे भी ना रहा ऊपर भी ना रहा, बीच में फंस गया हाइपोबेसल, वो चीज़ें छोड़ दो, वहाँ पर अपनी ज़्यादा मतलब की है नहीं। दूसरी रॉक जो आती है वो है अपनी सेडिमेंट्री, जहाँ पर अपने जो दुनिया भर की चीज़ें हैं, ग्रेनाइट सपोज यहाँ पर बना होगा, फिर रिवर ने उन्हें इरोजन करके आया, लेके आया और कहीं डिपॉजिट कर दिया, चाहे यहाँ पर अपनी नदियों के किनारे कर दिया या समुद्र में जाके कहीं कर दिया। तो यहाँ पर जो लेयर लेयर में कर दिया, बाद में ये जो ग्लूइंग एजेंट है उनके थ्रू जम करके लेयर सी बन जाती है। तो यहाँ पर जो रॉक बन जाती है, क्योंकि वो जमा होने से बनी थी, वो बनी सेडिमेंट्री। बाद में कभी प्लेट टेक्टोनिक हुई और ये लेयर ऊपर आ गई सरफेस पर। तो ये कौन सी रॉक है? इन्हें बोला गया है सेडिमेंट्री, मतलब सेडिमेंटेशन से, बैठने से, जमने से बनी है। एक तीसरा इनका एग्जाम्पल वगैरह लिखे होंगे वहाँ पर और थोड़ी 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 प्रॉपर्टी होंगी, जैसे कि इग्नियस रॉक में कोई आपको फॉसिल वगैरह नहीं मिलेगा, लेकिन सेडिमेंट्री है तो इसमें एक तो लेयर वगैरह मिल जाएंगी, दूसरा क्योंकि जब ये बना होगा तो यहाँ पर कोई जीव वगैरह आ गया, फॉसिल्स वगैरह आ गया और वो वहाँ पर दब गया, तो इस वजह से अपने पेट्रोल डीजल वगैरह सभी ये सेडिमेंट्री रॉक्स में ही मिलते हैं और इनमें फॉसिल्स वगैरह मिल जाते हैं। तो इनकी जो प्रॉपर्टी आपके नोट्स में दी हुई होंगी उन थोड़ा देख लेना, उनका पर्पज़ यही कभी कभार क्वेश्चन आ जाते हैं और जीएस में भी हेल्प करेगा आपको। तीसरी जो रॉक है वो है मेटामॉर्फिक। मेटामॉर्फिक मतलब मेटामॉर्फिक, मॉर्फिक का मतलब होता है मॉर्फ चेंज करना, मतलब फेस चेंज करना। एक टर्म और आता है मेटामॉर्फोसिस, याद रखो मॉर्फो, मॉर्फोसिस, क्योंकि आपको जूलॉजी से अगर कोई बिलोंग करता है तो जो अपने कीड़े मकोड़े होते हैं, तो आपने देखा होगा कि पहले कीड़े की जो स्टार्टिंग की होती है वो होती है इल्ली, फिर बाद में उसमें बाद में वो कीड़ा बन जाता है और उसके पंख आ जाते हैं। तो ये जो इल्ली होती है, मतलब कैटरपिलर जिसे बोलते हैं अपन, कैटरपिलर, तो इसका मेटामॉर्फोसिस, ये जो इसमें कन्वर्ट होता है, इस प्रोसेस को बोलते हैं मेटामॉर्फोसिस। ये टर्म लिख लेना, काम आ जाता है अपने। ये मेटामॉर्फोसिस अपनी जो सिल्क वॉर्म है उसमें होता ही है। तो जो कोकून बनता है सिल्क वॉर्म का, वो अंदर से एक्चुअल में वो मेटामॉर्फोसिस चल रही होती है उसकी, और वो पूरी का प्रोसेस हो और वो उससे बाहर निकले काट के, उससे पहले उसे मार दिया जाता है और सिल्क निकाल लेते हैं। तो यहाँ मॉर्फोसिस का मतलब रूप चेंज होना, मेटा मतलब बड़े लेवल पे रूप चेंज होना। अब ये मेटामॉर्फोसिस यहाँ रॉक का जो है वो दो टाइप से हो सकता है, या तो प्रेशर से हो जाए या टेम्परेचर से हो जाए। प्रेशर से कैसे? जैसे कि प्लेट टेक्टोनिक हो रही है, ये प्लेट इधर मूव कर रही है और ये प्लेट तो यहाँ पर रुकी है, तो ये प्लेट इसे जब धक्का दे रही है तो इस रीजन पे बहुत दर प्रेशर बनेगा। प्रेशर बनेगा जो, तो जो भी रॉक होगा वो प्रेशर की वजह से दूसरी टाइप की रॉक में कन्वर्ट हो गई। दूसरा हो सकता है टेम्परेचर का, जैसे कि यहाँ मैग्मा चैम्बर था, ये तो चलो ठीक है इग्नियस बनेगी, लेकिन इसका क्या कसूर था। तो ये जो है इसके टेम्परेचर की वजह से यहाँ की जो जो रॉक थी वो चेंज हो गई। तो वो किसकी वजह से हुई? टेम्परेचर की से। तो यहाँ पर जो टेम्परेचर और इसके जो नाम एग्जाम्पल होंगे इन्हें थोड़ा देख लेना। दूसरा इसमें एक टाइप से कई बार क्वेश्चन जो आ जाते हैं कि जो ग्रेनाइट है, जो कि ग्रेनाइट क्या अपना इग्नियस रॉक है, वो जब मेटामॉर्फिक में बनता है तो ग्नेस नेस में कन्वर्ट हो जाता है, इसे नेस बोलते हैं, नीज या नेस। तो आपसे क्वेश्चन इस टाइप से होते हैं कि नीज जो है वो क्या है, ये मेटामॉर्फिक रॉक है। दूसरा पूछा जाता है किससे बना है, तो ये बना है ग्रेनाइट से। जो अपना मार्बल होता है, जो मतलब मार्बल लगाते हैं घरों में, ये डोलोमाइट से बनता है। डोलोमाइट क्या है? Calcium, calcium carbonate. तो मार्बल में क्या है? कैल्शियम है, calcium oxide, calcium carbonate, calcium है उसमें मार्बल में। चून, चूना वैसे भी सफ़ेद होता है तो मार्बल में भी चूना ही है। माइका या सिस्ट है वो क्वार्ट्ज से बनता है, तो यहाँ डोलोमाइट काफ़ी काम का है और दूसरा ग्रेनाइट काफ़ी काम का है। अब ये जो रॉक है, तीन तो हो गई आपकी, लेकिन मतलब इग्नियस, सेडिमेंट्री और मेटामॉर्फिक तीन रॉक हो गई, लेकिन ये जो रॉक है वो अकेले किससे बनी होगी? जैसे आपकी बॉडी सेल से बनी होती है तो वैसे ये रॉक है वो भी किसी से बनी होगी, तो वो बनती है मिनरल्स से। किससे बनी होंगी? छोटे छोटे मिनरल्स से। इन्हीं की मैं बोल रहा था कि जैसे ये रॉक है ये ग्रेनाइट हो गई, क्यों? क्योंकि इसके जो मिनरल्स थे उन्हें इकट्ठा होने का टाइम मिल गया, तो यहाँ पर ये एक मिनरल्स है, दूसरा है, तीसरा है, तो इस टाइप से एक रॉक में छोटी छोटी सी स्ट्रक्चर सी बन जाती है, तो ग्रेन फॉर्मेशन हो जाता है।
अब आपको मिनरल्स याद नहीं रखना है कि क्या है ये दुनिया भर के मिनरल्स की चले गए, primary minerals, secondary mineral minerals, accessory minerals, इन चक्कर में आपको नहीं पढ़ना है। यहाँ पर प्राइमरी मिनरल्स का जब आपको आएगा तो वहाँ पर याद रखना है, जैसे क्ले और हॉर्न ब्लेड वगैरह लिखा होगा कि ये प्राइमरी है और कुछ सेकेंडरी लिखे होंगे, तो जिनके ऊपर स्टार लगे हुए हैं उन्हें रट्टा मार लो क्योंकि उन पर क्वेश्चन आते हैं और इससे ज़्यादा याद रखने की अपनी ज़रूरत है नहीं। तो आपको ये तो समझ में आ गया कि जो अपनी रॉक है वो तीन टाइप की होती हैं, जिसमें एक है इग्नियस, दूसरी है मेटामॉर्फिक और तीसरी है सेडिमेंट्री। तीन टाइप की रॉक हो गई। अब अपना अगला स्टेप आएगा कि ये रॉक को कैसे छोटे-छोटे पीस में तोड़ा जाए, यानी कि टूटे, जिससे अपनी रेगोलिथ का फॉर्मेशन हो सके। यानी कि इनका जो टुकड़ों में टूटने की जो प्रोसेस है इसे बोलते हैं वेदरिंग। तो यहाँ पर अपना जो डिस्कशन का मुद्दा रहेगा वो आएगा वेदरिंग कैसे होगी रॉक की। तो वेदरिंग के तीन मेथड हैं बेसिकली जिन्हें हमें स्टडी करना होता है। उनमें पहला आता है फिजिकल वेदरिंग। फिजिकल वेदरिंग का मतलब है कि जो रॉक है वो फिजिकल प्रोसेस के थ्रू थ्रू मतलब जो केमिकल, जो मीन्स केमिकल नहीं, जो अपने क्लाइमेटिक फोर्सेस हैं उनकी हेल्प से ये रॉक है वो अपने आप टूटती है। जैसे कि अगर अपनी कहीं रॉक है, ये अपने टुंड्रा टैगा वाले रीजन में है, तो क्या होगा इसके साथ कि जब यहाँ पर बर्फबारी होगी तो यहाँ पर स्नोफॉल हो जाएगी, बाद में ये गर्मी आई तो वो पानी वहाँ पर, यानी कि बरसात के टाइम पे वहाँ पर पानी भर गया उसमें, या जो बर्फ, जो अपनी बर्फ़ थी उसका पानी जब बर्फ़ पिघली तो उसके अंदर सही तरीके से अंदर जा चुकी है, अंदर घुस चुकी है। अब क्या होगा, जैसी वापस सर्दियाँ आएंगी ये जो पानी भरा हुआ था ये फ्रीज होगा, फ्रीज होगा तो वाटर का साइज बढ़ेगा, साइज बढ़ेगा तो ये क्या करेगा, यहाँ फोर्स क्रिएट करेगा और फिर ये रॉक जो है वो टूट जाएगी। तो इस टाइप के रूट की जो क्रैकिंग में इस टाइप के जो अपने फ्रीजिंग से जो फोर्स क्रिएट हुआ उसने काम किया, यानी क्या है ये फिजिकल या मैकेनिकल वेदरिंग। दूसरा आपने देखा होगा कई बार इन्हें बोलते हैं रॉक को, इसे बोलते हैं एक्सफोलिएशन। कई बार सीधा टर्म पूछा गया है कि रॉक का जो एक्सफोलिएशन है वो किस टाइप की वेदरिंग है, तो वो है एक टाइप की फिजिकल या मैकेनिकल वेदरिंग। इसमें क्या होता है कि जो अपनी गर्मियाँ पड़ रही हैं, खासकर ये गर्मियों वाले रीजन में, ट्रॉपिकल रीजन में बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है कि जो अपनी रॉक है ऊपर से सन का जो हीट पड़ रही है गर्मियों में, जो 48-50 डिग्री सेल्सियस पर टेम्परेचर पहुंच रहा है, ये टेम्परेचर ऊपर से रॉक की ऊपर की सरफेस को तो दर मिल रहा है, तो ऊपर की जो सरफेस है वो हीट मिलेगी तो वो उसके जो मिनरल्स हैं वो एक्सपेंड करेंगे, फैलेंगे। तो ऊपर की रॉक तो फैल रही है लेकिन अंदर तक हीट नहीं पहुंच रही, तो अंदर की रॉक को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो अंदर वाली बोल लेगी तुम्हें गर्मी लग रही, तुम फैलो, हम क्यों फैलें।
तो ये गर्मियों में एक्सपेंड करेगी, दिन के टाइम पे एक्सपेंड की, शाम तक ठंडी हुई धीरे धीरे तो फिर सिकुड़ेगी। तो इसकी जो मिनरल्स हैं उनका कंटिन्यूस एक्सपेंशन सिकुड़ना, एक्सपेंशन सिकुड़ना, इसका रिजल्ट होता है धीरे धीरे इसमें क्रैक आ जाते हैं और फिर ये ऐसी प्याज की तरह एक्सफोलिएट होने लगती है। तो ये जो है मैकेनिकल के भी तीन चार टाइप है, उनमें ये क्रैकिंग है, ये एक्सफोलिएशन है, ये दो बेसिक एग्जाम्पल है जिन्हें अपन समझ सकते हैं। दूसरा मेथड आता है अपना केमिकल। केमिकल का मतलब है कि जो मिनरल्स हैं वो किसी न किसी टाइप की केमिकल एक्टिविटी में इन्वॉल्व होंगे और जिससे वहाँ पर जो रॉक है उसमें चेंज आएगा। यहाँ बेसिकली अपन चार चीज़ों को पढ़ते हैं, और भी प्रोसेस है लेकिन चार बेसिक प्रोसेस है। पहला प्रोसेस है हाइड्रेशन। हाइड्रेशन का मतलब वाटर आ गया, वाटर आ गया, लेकिन यहाँ हाइड्रेट है, मतलब वाटर टूट नहीं रहा है, वाटर की मॉलिक्यूल सीधे के सीधे उससे जुड़ रहा है। जैसे अगर अपना आयरन है उसके साथ वाटर मिल करके ये बन गया हाइड्रेटेड आयरन, यानी कि ये बन गया लिमोनाइट। जो हेमेटाइट था वो लिमोनाइट में बन गया, जो येलो कलर का होता है। तो अब जो आयरन है पहले जो बिल्कुल फिक्स था वो अब थोड़े मूवेबल फॉर्म में आ गया। इसका रिजल्ट ये होगा कि जब ऊपर से बरसात का पानी अगर यहाँ पर सरफेस पे आ रहा है, यहाँ पर जैसे जैसे ये बरसात का पानी जाएगा, इसमें मिनरल्स है वो पानी के साथ घुल करके नीचे की तरफ जाएंगे। जब कोई ऐसी इम्परमेबल रॉक मिल जाए तो ये क्या करेंगे, उसके साइड से यहाँ से निकल जाएंगे। तो ये जो मिनरल्स हैं वो धीरे धीरे इसके साथ पानी के साथ बाहर जाने की कोशिश कर देंगे। इसका क्या रिजल्ट होगा कि जो इसकी रॉक थी, रॉक के जो कंटेंट है, भले ही एक दिन में एक मिनरल जाए, लेकिन लाखों सालों में लाखों मिनरल्स अगर ऐसे गायब कर गए तो इस रॉक की जो स्ट्रक्चर है वो वो नहीं रहेगी जो इसकी थी। मीन्स स्ट्रक्चर जो है वो चेंज हुई। तो इसे क्या बोलेंगे, इसे बोलेंगे हाइड्रेशन। हाइड्रेशन सबसे ज़्यादा किस्म होता है जो अपने कैल्शियम कार्बोनेट की जो रॉक्स हैं, कैल्शियम और ये जो चूना पत्थर वाली है, उनमें सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है इनका। दूसरी जो प्रोसेस है वो है हाइड्रोलाइसिस। यहाँ हाइड्रो जो है एच टू वाटर था उसका लाइसिस मतलब टूटना। यहाँ जो वाटर है वो H two O H two O नहीं रह करके, जैसे यहाँ एच टू ओ था वो यहाँ एच टू ओ ही था, ये यहाँ एच टू ओ ना होकर के यहाँ एच प्लस और ओ एच में टूट जाएगा। तो इस टाइप से ये वाटर आयन में डिवाइड करके उसके साथ केमिकल रिएक्ट करके जो मिनरल्स है उसे इमोबिलाइज से मोबिलाइज फॉर्म में लेके आ जाता है। तो इस टाइप से भी वो जो रॉक है वो वेदर्ड करती है, धीरे धीरे उसके मिनरल्स जो रॉक से थे वो बाद में गायब होंगे और ख़त्म हो जाएंगे। तो इस टाइप से रॉक का जो केमिकल कंपोजिशन है वो चेंज होगा। थर्ड है इसमें सॉल्यूशन। सॉल्यूशन में भी जैसे वाटर है, ये आपने देखा होगा जो समुद्र के किनारे की जो रॉक्स होती हैं वो अक्सर इस टाइप के स्ट्रक्चर में हो जाती हैं। अब इसमें ये बकाया कि ये जो चीज़ें हैं ये गायब कहाँ हो गई, इसके पीछे रीज़न यही है कि जो समुद्र का पानी है उसमें साल्ट बहुत ज़्यादा है।
ऊपर से उसमें बहुत सारे टाइप के जो केमिकल्स हैं वो हैं। तो एक्चुअल में समुद्र का वाटर केवल पानी नहीं है, वो एक टाइप का सॉल्यूशन है। ये सॉल्यूशन यहाँ पर आएगा और ये रॉक के मिनरल्स के साथ रिएक्ट करेगा। रिएक्ट करने के बाद जब पानी वापस जाएगा तो इसके मिनरल्स को भी लेके चला जाएगा, तो धीरे धीरे उसके जो कमज़ोर मिनरल्स थे वो घुल करके निकल जाएंगे। तो इस टाइप से ये रॉक है, यानी कि ये धीरे धीरे लूज हो रही है और किसी एरिया की जो रॉक थी वो बाद में गायब हो रही है। और हालांकि ये मिनरल्स हैं वो कहाँ जाएंगे, बाद में समुद्र में जाकर के नीचे तलहटी में जम जाएंगे। तो यहाँ पर सॉइल सॉइल फॉर्मेशन कहीं भी हुआ हो, यहाँ रॉक से गए कोई बात नहीं, यहाँ कहीं तो जमे, तो सॉइल यहाँ ना बनी तो यहाँ बनी, लेकिन कहीं तो बन रही है। चौथा जो प्रोसेस है इसे बोलते हैं ऑक्सीडेशन रिडक्शन, जहाँ पर ऑक्सीजन है वो एक्टिव रोल में होता है, वो किसी के साथ मिलके, जैसे आपने देखा होगा आयरन है अपना, लोहा है, अगर उसमें जंग ना लगे तो लोहा सालों साल चलता रहा है, लेकिन जंग लगने से लोहा जो है वो ख़राब हो जाता है, बर्बाद हो जाता है, या बोलो कि जंग लगे लगे लोहा रखा रखा पूरा गायब हो जाएगा वो वहीं पर। तो ऑक्सीडेशन जो आयरन का हो रहा है वो क्या कर रहा है, उसे ख़त्म कर रहा है। ख़त्म करके लोहा कहाँ जा रहा है, वो हवा में, हवा में तोड़ नहीं जाएगा, वहाँ पर मिट्टी पे गिरेगा, धीरे धीरे हवा के साथ उड़ के इधर उधर फैल जाएगा, लेकिन उसने एक रॉक को ख़त्म कर दिया। तो ये ऑक्सीडेशन रिडक्शन हो गया। ये जो चार प्रोसेस हैं ये क्या होगा, ये अपनी रही केमिकल प्रोसेस। तीसरी प्रोसेस है बायोलॉजिकल। बायोलॉजिकल में कोई लिविंग थिंग है जो इस रॉक को तोड़ने में काम करेगा, वेदरिंग में काम करेगा। इसमें कौन कर सकता है, जैसे कि इंसान ही है, वो किसी में गया पत्थर तोड़ के निकाल दिया। आपने देखा होगा दिल्ली के आसपास के लगभग चालीस पैंतालीस पहाड़ियाँ जो थीं वो इलीगली गायब कर दी गई, हो गई वेदरिंग। दूसरा पेड़ है, जब ये किसी चट्टान के पास चढ़ जाते ना तो फिर उसका तो दरी तोड़ते हैं उसे। या फिर अपने जैसे माइक्रोबियल है ये भी काट देते हैं। ये इनने कैसे किया, अब यहाँ पर जैसे एल्गी है या लाइकेन है वो ग्रो कर गया। अब लाइकेन जो है लिविंग थिंग है, ये कुछ ना कुछ तो केमिकल सीक्रेट करेगा, केमिकल होंगे एसिडिक, तो ये जो एसिड रिलीज करेगा, ये जो इसकी रॉक की सरफेस है उसके साथ करेंगे रिएक्शन, और रिएक्शन करके उसके जो मिनरल्स हैं उनको रिलीज कर देगा, और टाइम के साथ ये जो रॉक है उसमें से छेद से होल से हो जाएंगे। तो इस टाइप से ये जो बड़ी बड़ी चट्टान है उन्हें छोटे छोटे पीस में गायब कर रहा है। बाद में क्या होगा, जो गायब हुआ वो मिनरल्स पानी के साथ बरसात में कहीं बह के गए और बाद में कहीं नदी के किनारे कहीं जम गया। तो इस टाइप से कहने का मतलब है कि जो अपनी रॉक है वो गायब हो रही है और कहीं ना कहीं चाहे रॉक के नीचे हो या कहीं बाहर हो, कहीं तो वो मिनरल जहाँ डिपॉजिट होंगे वहाँ सॉइल का फॉर्मेशन होगा। तो ये जो अपनी वेदरिंग थी ये तीन टाइप की हो गई, फिजिकल, केमिकल और बायोलॉजिकल। तो वेदरिंग वाला पार्ट जो था वो अपना काम हो गया। रेगोलिथ को डिस्कस कुछ करना नहीं है। अब बात आती है कि ये वेदरिंग से क्या हुआ कि जो रॉक थी वो अभी तक छोटे छोटे पार्ट में तो टूट गई।
लेकिन ये छोटे छोटे पार्ट में होने के बाद यानी कि मिनरल्स जो थे वो चेंज हो गए हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अभी आप इसमें पेड़ लगा दोगे और पेड़ उगाएगा। मीन्स अभी ये एक्चुअल में सॉइल नहीं बनी है, हमें जो प्लांट को उगने के लिए चाहिए वो नहीं बनी है। तो अब हमारा काम है वेदर्ड के बाद इसको से सॉइल बनाना। तो सॉइल बनाने के लिए हम यहाँ पर दो चीज़ें पढ़ेंगे। एक तो पढ़ेंगे वो फैक्टर जो इसको सॉइल बनाने के लिए जिम्मेदार हैं, दूसरा ये सॉइल बनाने की क्या प्रोसेस है, कैसे सॉइल बनेगी। तो सॉइल फॉर्मिंग फैक्टर और सॉइल फॉर्मिंग प्रोसेस, ये दो चीज़ों को यहाँ डिस्कस करेंगे। पहले तो देख लेते हैं फैक्टर कौन-कौन से होते हैं। जैसे आपने, आपको मैंने सिल्वीकल्चर में बताया था कि अगर आपने किसी एरिया में एक पेड़ लगा करके चले गए तो इस पेड़ की सर्वाइवलिटी के लिए कौन-कौन से फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है, रिस्पॉन्सिबल है। तो वहाँ पर मैं आपको अक्सर बताता था फोर एफ, मतलब इस पेड़ पर लगेंगे क्लाइमेटिक, एडेफिक, टोपोग्राफिक, बायोटिक, इस टाइप के चार फैक्टर उस पर एक्टिव होते हैं और वही इसको मैनेज करेंगे। वैसे ही ये सॉइल है, अगर कहीं सॉइल फॉर्मेशन हो रहा है तो उसमें भी पाँच फैक्टर लगते हैं। ये फैक्टर कौन से हैं? एक है क्लाइमेट, दूसरा है वेजिटेशन या ऑर्गेनिज्म, तीसरा है पेरेंट मटेरियल, ये जो रॉक है वो ओरिजिनल रॉक कौन सी थी जिससे ये वेदरिंग हुई है अभी, टोपोग्राफी मतलब ढलान कैसा है, और टाइम। ये पाँच हैं। इनमें से ये जो तीन है, दो है पहले, ये तो एक्टिव रोल करते हैं, इसलिए इन्हें बोलते हैं एक्टिव सॉइल फॉर्मिंग फैक्टर। और ये बकाया के जो तीन है ये है पैसिव। एक्टिव कैसे? जैसे सॉइल फॉर्मिंग फैक्टर मतलब क्या है, यहाँ पर अपनी रॉक थी तो यहाँ पर रॉक को वेदरिंग करना ये एक्टिव काम कर रहा था। फिर वेदरिंग के बाद ये जो छोटे-छोटे टुकड़े बने थे, मतलब क्या रेगोलिथ बना था, रेगोलिथ में अभी भी मिनरल्स अपने ओरिजिनल फॉर्म में पड़े थे, वो ज़्यादा चेंज नहीं हुआ। ये वेदरिंग जो अब ऊपर से क्लाइमेट है यही इस पर एक्टिव करेगा कि इसके मिनरल्स भी समय के साथ टूट जाएँगे, मिनरल्स भी बहुत छोटे-छोटे पार्ट में आ जाएँगे बाद में, और ये बना देंगे किसे, सॉइल को बना देंगे। तो यहाँ पर क्लाइमेट सीधा एक्टिव कर रहा है, किससे कर रहा है, पानी दे रहा है, रेनफॉल के थ्रू उसे पानी पकड़ा रहा है, गर्मियों में उसे हीट दे रहा है, सर्दी आ गई तो उस पर स्नोफॉल कर रहा है। तो इस टाइप से क्लाइमेटिक जो फैक्टर है वो उस पर रिस्पॉन्सिबल कर रहा है, हवा से उड़ा रहा है उसे, मतलब ये उसको वेदर्ड वाले जो मटेरियल है, रेगोलिथ है, उसको भी सॉइल में कन्वर्ट करने में सीधे सीधे इन्वॉल्व है। दूसरा वेजिटेशन या ऑर्गेनिज्म, यहाँ पर लिविंग थिंग की बात की जा रही है। पेड़ क्या करेंगे, जो रेगोलिथ वाला है उसमें थोड़ा बहुत जड़ें लगाई, उसको और तोड़ दिया, या उसमें अपनी जो पत्तियाँ झाड़ करके उसमें थोड़ा ऑर्गेनिक मैटर बनाया जिससे वहाँ पर कुछ पेड़ उगे, उनने उस ऑर्गेनिक से उस ऑर्गेनिक से अपने आप को जर्मिनेट किया था, लेकिन फिर बाद में वहाँ की जो सॉइल थी उसे और डिकम्पोज करेंगे। तो इस टाइप से वेजिटेशन या ऑर्गेनिज्म भी इन्वॉल्व करते हैं। ये दोनों है एक्टिव।
ये याद रखना है, ये पूछा जाता है कि एक्टिव कौन कौन से हैं। और पैसिव मतलब ये डायरेक्ट इन्वॉल्व नहीं करते, दूसरे को सपोर्ट करते हैं। जैसे कि एक है पेरेंट मटेरियल, यानी कि वो रॉक। अगर रॉक ऐसी है जो लूज टाइप की है तो क्या होगा, सॉइल फॉर्मेशन जल्दी हो जाएगा। अगर रॉक है वो ग्रेनाइट है, यानी कि इग्नियस रॉक है, तो सॉइल फॉर्मेशन जो है वो बहुत स्लो होगा। रिलीफ या टोपोग्राफी यानी कि ढलान, अगर ढलान बिल्कुल प्लेन है तो उम्मीद नहीं कर सकते कि यहाँ पर इरोजन जैसी एक्टिविटी बहुत ज़्यादा होगी, तो सॉइल फॉर्मेशन की चांसेस बहुत कम है, स्लो होगा। लेकिन अगर इस टाइप की है तो यहाँ पर जो रॉक पड़ी होगी या जो भी वेदर्ड मटेरियल है उसको ये पानी के साथ बहा के लेके चले जाएगा, मतलब सपोर्ट करेगी रिलीफ। वो डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबल नहीं है, लेकिन इनडायरेक्टली सॉइल की फॉर्मेशन में हेल्प करेगी। और वैसे ही टाइम है, टाइम मतलब जितना ज़्यादा समय मिलेगा चीज़ों को, अदर फैक्टर को एक्टिव करने के लिए उतना ज़्यादा टाइम मिलेगा, तो ये आराम से काम कर सकेगा। अब देख लेते हैं सॉइल फॉर्मिंग प्रोसेस, यानी कि ठीक है जो रॉक थी अपनी रॉक वेदर हो गई, यानी कि रेगोलिथ बन गया है। रेगोलिथ के बाद अब सॉइल फॉर्मेशन होना है, तो यहाँ पर कौन-कौन से फैक्टर करेंगे वो तो देख लिया। अब कौन सी प्रोसेस होंगी, कैसी एक्टिविटी के थ्रू ये सॉइल में बनेगी, तो स्टेप जो है उन्हें देखना है। अब यहाँ पर जो डिफरेंट टाइप की सॉइल बनती है उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो चार तो अपने जनरल प्रोसेस है, मतलब ये अपन को अक्सर हर जगह मिल जाते हैं, लेकिन कुछ हैं वो specific specific soil forming processes हैं जो किसी स्पेसिफिक इन्वायरमेंट में ही मिलती हैं। जनरल की बात की जाए तो इसमें पहली प्रोसेस है ह्यूमिफिकेशन। ह्यूमिफिकेशन मतलब जैसे रॉक जो बनी थी अपनी जो रेगोलिथ है उसमें इस टाइप का ऑर्गेनिक मैटर मिलाया जाए, जिससे ये ऑर्गेनिक मैटर मिलेगा तो उसकी फर्टिलिटी बढ़ेगी। जो इसमें कोई फर्टाइल ही नहीं थी उसमें फर्टिलिटी बढ़ेगी, फर्टिलिटी बढ़ेगी, कुछ पेड़ वहाँ पर उगेंगे, फिर पेड़ अपनी जो जड़ें हैं उसके थ्रू उसको मिनरल्स को और छोटे-छोटे पीस में तोड़ेंगे, तो इस टाइप से धीरे-धीरे वो सॉइल में कन्वर्ट होगा। तो पहली क्या प्रोसेस है, ह्यूमिफिकेशन, जिसमें अपना जो रॉ ऑर्गेनिक मैटर है उसे उसमें डालेंगे। तो यहाँ पर क्या फॉर्मेशन होता है, ह्यूमस का। जो अपना जो लीफ लिटर है इसे क्या बोलेंगे, लिटर। जो लीफ लिटर है ये बाद में क्या होता है, छोटे-छोटे टुकड़ों में जब टूटता है तो इसे बोलते हैं डफ। और जब डफ है जब बिल्कुल कन्वर्ट हो जाता है ऑर्गेनिक मैटर में तब इसे बोलते हैं लिटर डफ, और यहाँ पर बोलेंगे ह्यूमस। ये जो ह्यूमस है इसके टाइप हो सकते हैं, आप पढ़ोगे इसमें मोर ह्यूमस और मल ह्यूमस। एक और होता है, तीन टाइप की ह्यूमस होती है। ये इन तीनों पे ही क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, बट इन्हें बाद में डिस्कस करेंगे। अगर यहाँ पर, हाँ यहाँ पर है तो ये जो आपकी ह्यूमस है वो तीन टाइप की है, एक है मोर ह्यूमस, दूसरी है मॉडर ह्यूमस और तीसरी है मल ह्यूमस। इन तीनों ह्यूमस को टर्म याद रखना है। ये जो अपना इकोलॉजी इन्वायरमेंट वाला पार्ट है उसमें इस पर क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं कि जो आपका सबसे पहले जो पार्ट होता है उसे क्या बोलते हैं, लीफ लिटर, यानी कि क्या बोलते हैं उसे लिटर बोलते हैं। लिटर से बनता है अपना डफ। डफ मतलब लिटर तो सीधी पत्तियां गिर गई, बाद में पत्तियां कुछ छोटे छोटे पीस में टूट के इकट्ठी हो जाती हैं तो उसे बोलते हैं अपन डफ। और वो छोटे छोटे पीस भी बिल्कुल बारीक पीस में हो जाते हैं, तब हम उसे बोलते हैं ह्यूमस। अब ह्यूमस में ये जो मोर और मल है इसका क्या सेंस है? मोर का मतलब ये जो बारीक पीस में है इसमें भी तब भी ठीक ठाक बड़े बड़े पार्ट हैं तो उसे बोलते हैं मोर, और बिल्कुल ऑर्गेनिक में चेंज हो चुका है तब उसे बोलते हैं अपन मल ह्यूमस। इनमें बस ये डिफरेंस है ज़्यादातर। तो यहाँ पर अपना जो पहला प्रोसेस था ह्यूमिफिकेशन, उसे आप देख चुके हो। दूसरा जो प्रोसेस है वो है इलुविएशन और तीसरा है आइलुविएशन। इन दोनों को समझना होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको बताया था कि अपनी ऊपर की जो लेयर है वो है ओ, इसके बाद आती है ए हॉरिजन और यहाँ पर आती है बी हॉरिजन। तो ये ए हॉरिजन है वो कहाँ तक है, यहाँ से यहाँ तक, और बी है ये वाली। अब होता क्या है कि ऊपर से जो रेन वाटर है या अपन इरिगेशन का वाटर है, जो भी पानी दिया वो पानी धीरे धीरे ज़मीन में नीचे की तरफ परकुलेट होता है। तो ये परकुलेशन के साथ क्या करता है कि इस लेयर के जो कुछ मिनरल्स हैं उनको नीचे की तरफ बहा के लेके चला जाता है। तो यहाँ पर एक ए हॉरिजन की जो नीचे की लेयर है जिससे मिनरल्स बाहर जाते हैं, क्योंकि इससे मिनरल्स बाहर जा रहे हैं तो इसे बोलते हैं ई हॉरिजन। ई का मतलब एग्जिट, ई का मतलब एग्जिट। तो ये जो प्रोसेस है मिनरल्स का उस लेयर से बाहर जाना, इसे बोलते हैं प्रोसेस को इलुविएशन, और जो लेयर बनी उसे बोलते हैं ई हॉरिजन। और जो बी हॉरिजन है इसकी जो अपर लेयर है जिसमें ये मिनरल्स ऊपर से आ आ के आ रहे हैं, रख रहे हैं, उसके अंदर डिपॉजिट हो रहा है, तो ये जो बी हॉरिजन की जो अपर पार्ट है इसको अपन क्या बोल देते हैं कभी-कभी आई हॉरिजन। और ये जो प्रोसेस जिसमें वो आ रहे हैं इसको बोलते हैं इलुविएशन। तो देखो आई का मतलब क्या हुआ, इन मतलब इलुविएशन, एग्जिट मतलब इलुविएशन। तो ये बात दोनों में ध्यान रखना, अक्सर कंफ्यूजन। जब मिनरल किसी लेयर से जा रहे हैं तो जो भागने की प्रोसेस है उसे बोलते हैं एग्जिट आउट करने की प्रोसेस है, उसे बोलते हैं इलुविएशन। और किसी लेयर में मिनरल्स के आने को, डिपॉजिट होने की जो प्रोसेस है उसे बोलते हैं इलुविएशन। तीसरी प्रोसेस है हॉरिजोनेशन, मतलब ये जो डिफरेंट हॉरिजन है ए बी सी डी, ये जो फॉर्मेशन की प्रोसेस है इसे बोलते हैं हॉरिजोनेशन।
अब अगर अपन जो अपनी यूपी की सॉइल ले लो, जो कि एलुवियल सॉइल है, इसमें कोई हॉरिजन नहीं मिलते हैं, दो दो किलोमीटर गहराई तक कोई हॉरिजन नहीं है इसमें। तो इस टाइप से जो बिना हॉरिजन के सॉइल है वो ऐसी रहेगी, ये केवल वेदर्ड है, अभी सॉइल में नहीं बनी है। तो इसमें बाद में इसमें ये जो डिफरेंट लेयर है, यानी कि जिसे बोलते हैं अपन हॉरिजोनेशन, वो टाइम के साथ बनता है। तो तब इसमें हॉरिजोनेशन अपनी है कि ये डिफरेंट लेयर बन जाएंगे इसकी। तो आपको यहाँ पर तीन चीज़ें जो अपनी सॉरी चार्ट जो टर्म थे वो समझ में आ गया होगा। एक है ह्यूमिफिकेशन, दूसरा है इलूविएशन, तीसरा है आइलूविएशन, चौथा है हॉरिजोनेशन। और ये तो है जनरल प्रोसेस। अब इसके बाद आगे आएगी स्पेशल प्रोसेस है। स्पेशल क्या है इसमें, जैसे कि अपना कैल्शियम है, अगर जो अपना सॉइल वाला एरिया ले लो, ये पीडॉन ले लो, अगर इसमें कैल्शियम डिपॉजिट आ रहा है, कहीं बाहर से कैल्शियम का डिपोजिशन आ रहा है, तो अपन बोलेंगे कैल्सिफिकेशन। अगर अपनी सॉइल से पानी के थ्रू कैल्शियम बाहर निकल रहा है तो बोलेंगे डीकैल्सिफिकेशन। अगर इसमें साल्ट घुस रहा है तो बोलेंगे सेलिनाइजेशन, साल्ट बाहर निकल रहा है तो बोलेंगे डिसेलिनाइजेशन। क्योंकि ये सेलिनाइजेशन कहाँ होगा, जो समुद्र के किनारे की सॉइल होगी उसमें। कैल्सिफिकेशन कहाँ होगा, जो राजस्थान के आसपास की एरिया होगा उसमें कैल्सिफिकेशन और सेलिनाइजेशन तो नहीं होगा। तीसरा है, आपने देखा होगा पीडो टर्बुलेशन। पीडो टर्बुलेशन का मतलब होता है कुछ अपने ऑर्गेनिक है, जैसे केचुआ है, वो उसमें मिलाएगा, वो अलग वाला पार्ट है। जो केचुआ उसमें अपना जो भी ऑर्गेनिक कंटेंट तोड़ के मिलाएगा उसे अलग रख लो, अगर उसे नहीं भी लो तो वो क्या करेगा, मिट्टी को उठा पटक कर देता है, मतलब मिलाता रहता है इधर उधर से इधर उधर की। तो इसे बोलते हैं पीडो टर्बुलेशन। पीडो का मतलब मिट्टी यानी कि पीडोन, और टर्ब करना टर्बिडिटी मतलब उसको उठा पटक करना, टर्बुलेशन, टर्मोइल करना। तो पीडो टर्बुलेशन मतलब ये उसे मिट्टी को मिलाते रहेंगे। इसके अलावा और क्या क्या प्रोसेस है, यहाँ पर दो तीन इंपॉर्टेंट हैं। एक है लेटराइजेशन, दूसरी है ग्लाइजेशन और तीसरी है पोडजोलाइजेशन, जो इसमें नहीं है, नोट्स में लिख लो पोडजोलाइजेशन। इन तीनों को ध्यान से देखना है। इनमें सबसे पहले पढ़ेंगे लेटराइजेशन। लेटराइजेशन का मतलब होता है लेटराइट सॉइल का फॉर्मेशन। पहले कंडीशन समझते हैं। अपने पास क्या होता है, वेस्टर्न घाट का रीजन है। वेस्टर्न घाट में क्या होता है, इस वाले रीजन में क्या जो वेदर है वो कैसी है, बहुत ही ज़्यादा हॉट एंड ह्यूमिड। ह्यूमिड मतलब बहुत ज़्यादा रेनफॉल होती है और हॉट मतलब बहुत ज़्यादा गर्म। इसका रिजल्ट ये होता है कि यहाँ पर जो रेनफॉल है वो बहुत ज़्यादा होती है।
बाद में इसका रिजल्ट ये होता है कि इसकी जो अपर लेयर है उससे बहुत सारा जो ऑर्गेनिक मैटर है वो पूरा का पूरा नीचे चला जाता है, मतलब ऊपर की लेयर से इलुविएशन हो जाता है। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है कि ऊपर की लेयर से क्या हो गया, इलुविएशन हो गया। इसमें किसका हो जाता है, ये दुनिया भर के जो अपने ऑर्गेनिक मैटर वगैरह है इनका। रिजल्ट ये होता है कि जो अपर लेयर है इतनी ज़्यादा यहाँ पर देखो गर्म इतना ज़्यादा है और तो ऊपर से जो भी दो चार पत्तियाँ गिरी तेज़ी से, क्योंकि बहुत ज़्यादा हॉट है और बहुत ज़्यादा ह्यूमिड है, मतलब यहाँ पर ऑर्गेनिक जो मतलब ये अपने जो ऑर्गेनिक या अपने जो ऑर्गेनिज्म है वो बहुत ज़्यादा एक्टिव है। तो जो भी पत्ती गिरी वो जल्दी से जल्दी डिकम्पोज हो गई और बारिश बारिश होती रहती तो वो सीधी की सीधी नीचे लीचिंग हो गई। तो इसका रिजल्ट ये होता है कि सॉइल जो अपर सॉइल है उसमें फर्टिलिटी बहुत कम होती है और पूरी की पूरी जो ऑर्गेनिक मिनरल्स नीचे चले जाते हैं। तो ऊपर में क्या बचेगा, ऊपर में कुछ ऐसी चीज़ें बची रह जाती हैं जो घुल के पानी के साथ नीचे नहीं जा पाती, जिसमें है अपना आयरन और एल्यूमिनियम के ऑक्साइड्स। तो धीरे धीरे क्या होगा, जब यही कंडीशन चलती रहेगी हॉट ह्यूमिड वाली, तो ये जो ऊपर के में आयरन ऑक्साइड का जो आयरन और एल्यूमिनियम के ऑक्साइड का जो परसेंटेज है वो धीरे धीरे टाइम के साथ बढ़ता रहता है और एक लिमिट में इतना पहुंच जाता है कि उसमें बहुत अच्छा खासा आयरन और एल्यूमिनियम के ऑक्साइड होते हैं। तो करते क्या हैं कि जब अपने यहाँ गर्मियाँ आती हैं तो ये मिट्टी पूरी सूख जाती है, सूख जाती है तो इसमें क्रैक से आ जाते हैं। तो ये जो वेस्टर्न घाट वाले जो लोग हैं ये क्या करते हैं, अपनी गैती सी लेके जाते हैं और यहाँ से इस मिट्टी को खोदते हैं। जैसे अपने यहाँ क्या होता है, मकान बनाने के लिए जो ईंटें होती हैं, ब्रिक्स जो होती है, पहले अपनी मिट्टी को लेते हैं, उसे गीला करके ब्रिक्स को साइज देते हैं, फिर ब्रिक्स को पकाते हैं, पकाने के बाद मकान में यूज करते हैं। लेकिन क्यों हमें क्यों पकाना होता है, क्योंकि हमारी जो मिट्टी है वो इतनी स्ट्रांग नहीं है, लेकिन यहाँ की मिट्टी में तो पहले से ही आयरन और एल्यूमिनियम बहुत ज़्यादा हो रखा है। तो इसका मतलब ये है कि जब ये सूख जाती है तो ये सीधा गैती लेकर के उसे ईंट के साइज में ही निकाल लेते हैं। और क्योंकि इसमें आयरन एल्यूमिनियम बहुत ज़्यादा है तो ये पहले से ही बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो इन्हें पकाने की भी ज़रूरत नहीं है, ये डायरेक्ट सीधी मिट्टी की निकाल ली और वो सीधे के सीधे यूज कर ली। तो ये जो लेटराइजेशन है, यानी कि यहाँ इसे बोलते हैं कौन सी सॉइल, इसे बोलते हैं लेटेराइटिक सॉइल। लेटेराइटिक सॉइल कहाँ मिलती है आपकी, वेस्टर्न घाट में। यहाँ पर ये जो लेटर है इसका शब्द का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है ब्रिक्स, ये जो ईंट है उसी से मिलकर बना हुआ है। आप कई बार गूगल पे देखोगे तो पता पड़ेगा कि ये जो लोग हैं, क्योंकि ये ऐसा रीजन है जहाँ रेनफॉल काफ़ी अच्छी खासी होती है, तो कई बार क्या होता है कि बहुत सारे जो कीड़े मकोड़े हैं उन्हें मिट्टी में अपने अंडे दे रखे होते हैं, सांप वगैरह ने अंडे दे रखे होते हैं। ये लोगों ने ऐसे मकान ईंटों को लेकर के मकान बना दी, बारिश हुई, थोड़ा बहुत पानी निकला, दीवारों के अंदर से कीड़े मकोड़े कूद कूद के बाहर निकल रहे हैं। वो चलता रहेगा थोड़ा याद रहने के लिए, लेकिन आपको तीन बातें याद रखनी है लेटराइजेशन पर। पहली बात, इसके लिए जो रिक्वायरमेंट कंडीशन है वो है hot and humid, hot and humid environment. UPSC में और अदर स्टेट पीएससी में दर पूछा जा चुका है और कई बार पूछा गया है। तो लेटराइजेशन के लिए जो टेम्परेचर या वेदर चाहिए वो चाहिए हॉट एंड ह्यूमिड इन्वायरमेंट। दूसरा, ये कहाँ होता है? ये अपने यहाँ होगा वेस्टर्न घाट में। वेस्टर्न घाट के अलावा और कहाँ का होगा? अपने जो आसाम का जो रीजन है, मेघालय वाला, मिजोरम वाला, वहाँ पर है। अरुणाचल प्रदेश से लगे हुए बॉर्डर पे थोड़े पे यहाँ पर है, और यहाँ बीच में तेलंगाना के आसपास है। ये इम्पोर्टेंट नहीं है। एक तो अपना मेघालय वाला ध्यान रखो और दूसरा वेस्टर्न घाट, सबसे ज़्यादा वेस्टर्न घाट का ही आ जाता है। तीसरा, लेटराइजेशन में होता क्या है, इसमें जो ऊपर की सरफेस होता है इसमें आयरन और एल्यूमिनियम के ऑक्साइड का बहुत ज़्यादा परसेंटेज बढ़ जाता है। चौथा क्वेश्चन आता है कि ये लेटराइट का मतलब क्या होता है? लेटर का मतलब होता है ब्रिक्स, इससे अपना काम हो गया। तो ये लेटराइट सॉइल फॉर्मेशन लेटराइजेशन का एक रिजल्ट है। दूसरा आता है अपना ग्लेजेशन। ये ग्लाइजेशन क्या होता है? ग्ले जैसा फॉर्मेशन। ये रशियन टर्म है जिसका मतलब होता है ब्लू ग्रे या ग्रीन टाइप की सॉइल हो जाना। अब रसिया में क्या है कि भाई उनके यहाँ जो कॉनिफर्स वाले हैं वहाँ पर परमाफ्रॉस्ट होता है, मतलब पानी बहुत बरसता है या बर्फबारी हो जाती है, और जब गर्मियाँ पड़ती हैं तो बर्फ़ का पानी नीचे चला जाता है। तो ज़्यादातर ऐसी एरिया है जहाँ वाटर ज़्यादा है, उड़ पाता नहीं है, तो सॉइल में मॉइस्चर बहुत ज़्यादा होती है। ज़्यादा मॉइस्चर होने की वजह से वो नीचे का जो पार्ट हो जाता है वो थोड़ा हल्का ग्रे कलर का या ब्लू कलर का हो जाता है, जैसे यहाँ पर ये दिख रहा है। इसके इससे फॉर्मेशन को बोलते हैं ग्लेजाइजेशन। तो अगर आपसे पूछा जाए कि ग्ले सॉइल का कहाँ पर मिलेगी तो सीधा लगा देना रसिया। ये क्यों बन रहा है? क्योंकि यहाँ पर वाटर ज़्यादा है, यानी कि ड्रेनेज का इशू है, यानी कि पूर ड्रेनेज कंडीशन में। ये कई बार क्वेश्चन आ चुका है। तीसरा जो इम्पोर्टेंट है वो है अपना पोडजोलाइजेशन। ये पोडजोल का मतलब क्या होता है? ये भूरी भूरी जो उर्वरक सी हो जाता है वो पोडजोल थोड़ा हल्का भूरापन सा होता है। ये कहाँ होगा? अपने जो कॉनिफर्स हैं हिमालय के, ये कैसे बनेगा कि जैसे अपने पहाड़ी के जो कॉनिफर्स हैं इनकी जो बहुत सारी एक थिक लेयर जो यहाँ पर लीफ लिटर की जो बता दी थी आपको चीर पाइन फॉरेस्ट वगैरह में, तो ये जो थिक लेयर है ये बाद में वहाँ डिकम्पोज होती रहती है, तो हल्की भुरभुरी सी वहाँ कर देती है। उसे क्या बोलेंगे? पोडजोलाइजेशन, पोडजोल का फॉर्मेशन करना है। तो ये क्या होगा? सॉइल बहुत ज़्यादा, क्योंकि लीफ लिटर ज़्यादा है, एसिड निकालते हैं, तो ये एसिडिक सॉइल बहुत ज़्यादा होती है। एक क्वेश्चन और आता है यहीं पे देख लो, अपनी जो फॉरेस्ट सॉइल होती है वो ज़्यादातर एसिडिक होती है। ऐसा क्यों है? क्योंकि देखो फॉरेस्ट है तो लीफ लिटर होगा, लीफ लिटर जो है वो नीचे गिरेगा, गिरेगा तो वो टूटेंगे और टूट के क्या बनेगा? ऑर्गेनिक एसिड रिलीज होंगे, और जो एसिड है तो वो सॉइल को भी एसिडिक ही करेंगे। तो फॉरेस्ट सॉइल का जो पीएच है जनरली पाँच या साढ़े पाँच के आसपास होता है और उस फॉरेस्ट सॉइल एसिडिक ही मिलेगी। जबकि जो अपनी एल्कलाइन वगैरह की है, ये फॉरेस्ट सॉइल ना होकर के अपनी जो एग्रीकल्चर वाली सॉइल है वो हो जाती है एसिडिक या एल्कलाइन।
अब यहाँ पर जैसे उड़ीसा में क्वेश्चन पूछा गया था, ये सेम क्वेश्चन आईसीआर में भी आया है, मतलब थोड़ा मॉडिफिकेशन के साथ सिमिलर क्वेश्चन है कि ये पॉडजोलाइजेशन क्या है। तो आप इसे पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसका आंसर बी है, ज़्यादा उसमें कुछ है नहीं। तो यहाँ पर अपना जो सॉइल फॉर्मिंग फैक्टर है और सॉइल फॉर्मिंग प्रोसेस है, ये बात आपको समझ में आ गई। तो हमने क्या डिस्कस कर लिया कि आपने देख लिया कि रॉक क्या है और रॉक की वेदरिंग कैसे होती है। अब वेदरिंग के बाद केवल फिजिकल वेदरिंग हुई, जब तक उसमें केमिकल चेंजेस चेंजेस नहीं आएंगे तब तक वो सॉइल नहीं बनी। तो केमिकल चेंजेस कैसे आए उसमें, वो अपन ने इसकी सॉइल फॉर्मिंग प्रोसेस में पढ़ लिया। अब अपने पास हाथ में क्या आ गई, अब अपने पास आ गई सॉइल। अब एक बार सॉइल आ गई तो अपने आगे दो चीज़ें बचती हैं इसमें। एक तो ये सॉइल जो है उसकी कुछ प्रॉपर्टी देख लेंगे, जो उसकी फिजिकल, केमिकल और बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज है उन्हें देखेंगे। दूसरा जो सॉइल है उसका क्लासिफिकेशन कर लेंगे। अब सॉइल की प्रॉपर्टी की बात की जाए तो सबसे पहले देखेंगे फिजिकल प्रॉपर्टी। फिजिकल में कैसा होता है, आप सॉइल को उठा के देखोगे फिजिकली तो वो सॉइल क्या लग रही है आपको। जैसे इसमें सबसे पहला आता है सॉइल का टेक्सचर। सॉइल टेक्सचर का मतलब ये होता है कि सॉइल किससे मिलके बनी है। अगर सॉइल जो है पूरी की पूरी बड़ी ग्रेवल्स जो होते हैं उनसे मिलके बनी है तो अपन बोलेंगे रेत है, मतलब ग्रेवल्स है, रेत है, ये सिल्ट है, या ये बिल्कुल क्ले है, बहुत सारे छोटे पार्ट के साइज की ये उससे बिल्कुल बनी है। क्ले मतलब जैसे अपनी जो एलुवियल है यूपी की जो है ब्लैक कॉटन सॉइल है, वो सब पूरी क्ले डोमिनेंट सॉइल है। तो जो सॉइल टेक्सचर है, अब आपको क्वेश्चन क्या आएगा, बेसिक तो आपको समझ में आ गई होगी कि ये सॉइल टेक्सचर का मतलब सॉइल कैसी है, मोटी मोटी सी है, बिल्कुल बारीक सी है, किस टाइप की है। लेकिन अपन को जब एग्जाम लगाना होता है तो ये समझ से काम नहीं होगा, तो वहाँ पर ध्यान रखो कि relative percentage of sand silt clay, क्योंकि जो सॉइल होगी वो कभी ऐसा तो होगी नहीं कि जैसे रेत है वो हंड्रेड परसेंट सैंड है, लेकिन एक्चुअली में वो कभी हंड्रेड परसेंट नहीं होती है, उस सैंड के साथ कुछ पाँच दस परसेंट सिल्ट और क्ले भी होगी, लेकिन क्योंकि वहाँ सैंड डोमिनेंट है। जो क्ले है, क्ले सॉइल है, जैसे यूपी की जो है सॉइल है, तो वहाँ पर भी सैंड सिल्ट वगैरह होती है, लेकिन वहाँ पर क्ले डोमिनेंट होती है। तो ये वगैरह कैसे करोगे, इसकी हाइड्रोमेट्रिक मेथड वगैरह होते हैं, वो अलग काम है, बाद में पढ़ लेना। यहाँ पर अपना जो क्वेश्चन आएगा कि ये सॉइल टेक्सचर क्या होता है, कि यहाँ पर पर्पज़ है कि अपना सैंड सिल्ट क्ले है, कोई सेल जो सॉइल है वो इनसे कौन से कितने से मिलकर बनी हुई है, तो उसका एक जो टोटल इफेक्ट होगा वो अपनी सॉइल टेक्सचर है। सॉइल टेक्सचर से दो क्वेश्चन आते हैं, एक तो इसकी ये डेफिनेशन से कि रिलेटिव परसेंटेज से, दूसरा आता है कि ये जो सॉइल टेक्सचर ये किससे बनी है, सैंड सिल्ट वगैरह क्ले के से। तो ये जो सैंड सिल्ट और क्ले है इनका साइज क्या है, खासकर क्ले के साइज पे क्वेश्चन आपको मिलेंगे। तो इनको जो यूएस वाला पैटर्न है तो उसमें क्या है ना, डिफ्रेंशिएट किया गया है साइज में। तो जैसे यहाँ पर है दो से पॉइंट टू एम एम, इस साइज के जो पार्टिकल होते हैं उन्हें बोलते हैं कोर्स सैंड।
पॉइंट टू से point zero two M M इसे बोलते हैं fine sand. Point zero two से point zero zero two M M इसे बोलते हैं सिल्ट। और इसे याद रखो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये है पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो टू, दो ज़ीरो फिर दो, और ये क्या है? एम एम, याद रखो ये एम एम है, सेंटीमीटर या मीटर नहीं है, एम एम है, मिलीमीटर है। ये बोल रहा है कि point zero zero two M M से नीचे, इससे नीचे, क्योंकि ये इस पर ये बोल रहा है कि point zero two M M ज़्यादा है, इससे नीचे चाहिए, तो वो पार्टिकल जो होते हैं उन्हें बोला जाता है क्ले। तो यहाँ जो क्ले पार्टिकल का जो साइज है उसे याद रखना है, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन अगर पूछे जाते हैं तो इस क्ले पार्टिकल के साइज से क्वेश्चन आते हैं कि क्ले पार्टिकल का साइज क्या होता है, तो वो होता है point zero zero two M M से नीचे जो साइज है, इसका डायमीटर जो होता है वो डायमीटर की बात की जा रही है। एक क्वेश्चन आता है कि ये जो लोम सॉइल है वो क्या है। लोम का मतलब क्या है कि देखो अपन ने बोल दिया कि एक क्ले सॉइल है, इसका मतलब उसमें क्ले डोमिनेंट है। सैंडी सॉइल है उसका मतलब उसमें सैंड डोमिनेंट है। लेकिन सैंड डोमिनेंट में क्या होता है कि उसमें न्यूट्रिएंट वगैरह नहीं होंगे, रेत ज़्यादा है। क्ले में क्या है कि वहाँ पर न्यूट्रिएंट वगैरह चीज़ें हैं, लेकिन पेड़ों की जो जड़ें हैं उन्हें दिक्कतें आती हैं वहाँ पर इंटर करने में। तो एक ऐसी सॉइल जिसमें सैंड सॉइल, सैंड, सिल्ट और क्ले जो है उनका परसेंटेज भले ही बराबर नहीं हो, लेकिन उनकी प्रॉपर्टी बराबर हो, बराबर प्रॉपर्टी के साथ से मतलब तीनों की जो रोल है वो बराबर हो, तो एक आदर्श सॉइल हो जाती है, वो है लोम सॉइल, जिसमें पेड़ सबसे अच्छी ग्रो करते हैं। तो ये लोम सॉइल पर क्वेश्चन आता है कि किस सॉइल जो बेस्ट सॉइल है जिसमें प्लांट अच्छी तरह से ग्रोथ करते हैं, तो वो कौन सी सॉइल है, वो है लोम सॉइल। अब यहाँ पर यही क्वेश्चन है, the arrangement of soil particle, मतलब सैंड सिल्ट क्ले है within the soil is term as, तो उसे क्या बोलेंगे, सॉइल टेक्सचर। इसके बाद आता है सॉइल स्ट्रक्चर। जो सॉइल है अगर आप उसे देखोगे, देखो सॉइल स्ट्रक्चर का मतलब क्या है कि जैसे सॉइल कभी सूखती है तो अपनी अजीब टाइप की स्ट्रक्चर में आ जाती है। ये स्ट्रक्चर परमानेंट नहीं होती है। अब अगर आपने ट्रैक्टर लगा दिया तो ये बिगड़ जाती है, फिर हो जाएगी, तो ये चलती रहती है, कोई परमानेंट नेचर नहीं है। जैसे इसमें एक है प्लेट टाइप का पपड़ी जैसी बन जाना, दूसरा ऐसे कॉलमनार बन जाना, तीसरा ऐसे क्रम्बी यानी कि ब्लॉक टाइप के बन जाना या ग्रेनुलर बन जाना। तो ये क्या है स्ट्रक्चर, मतलब उनके जो केमी मतलब जो पार्टिकल मिनरल्स हैं वो आपस में एग्रीगेट होकर इकट्ठे हो गए, एक अजीब टाइप से स्ट्रक्चर बनाते हैं। अब यहाँ पर उसे स्ट्रक्चर से दर क्वेश्चन आए तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन सॉइल टेक्सचर और स्ट्रक्चर से ही आते हैं। सिंपल से क्वेश्चन आते हैं, the appearance of soil in vertical section within a particular reference to presence of layer that are differentiate.
सॉइल का बोला है appearance of soil in vertical section with particular reference to presence of layer that are differentiated in. तो ये एक्चुअल में कहने का मतलब है इसका कि जो अपना सॉइल है उसका अगर आप वर्टिकल सेक्शन ऐसा ले रहे हो और इसमें जो डिफरेंट लेयर है उसके बेस पे आप सॉइल को कैसे डिफ्रेंशिएट करोगे, तो उसका पर्पज़ ये है कि एक में ये सॉइल प्रोफाइल है यानी कि डिफरेंट लेयर है, मतलब हॉरिजॉन है यानी कि प्रोफाइल है, और दूसरे में नहीं है, तो अपन उसे फिर सॉइल प्रोफाइल के हिसाब से डिफ्रेंशिएट करेंगे। Arrangement of individual soil particle aggregate is called. जो सॉइल पार्टिकल के जो एग्रीगेट है उनका जो अरेंजमेंट पैटर्न है उसे क्या बोलेंगे। तो अरेंजमेंट के हिसाब से ही तो इनके वो बन रहे थे, क्या स्ट्रक्चर बन रही थी इनकी, कि क्रमी बन रहे हैं, कॉलमनार बन रहा है, प्लेटी बन रहा है, तो इसे अपन क्या बोलेंगे, इसे बोलेंगे अपन soil structure. Ideal soil structure कौन सी है? आइडियल सॉइल स्ट्रक्चर हेल्प इन, अगर एक जो आइडियल सॉइल स्ट्रक्चर है वो क्या हेल्प करेगी, तो जो चाहे आइडियल टेक्सचर है जिसमें लोम आ जाता है, आइडियल स्ट्रक्चर का मतलब सॉइल ऐसी होनी चाहिए जो ज़्यादा सिकुड़े नहीं, क्रम भी ना हो, मतलब ज़्यादा क्रैक ना बने जिससे रूट वगैरह का डैमेज ना हो, पानी उसमें आसानी से मूव कर जाए और वो आसानी से इरोजन भी ना हो, ना ऐसा नहीं कि हवा चली और पूरी उड़ गई। तो इसके जो तीनों कैरेक्टर है कि बेटर मूवमेंट ऑफ वाटर, जिससे वाटर वहाँ पर इकट्ठा ज़्यादा जमा ना हो पाए, जिससे पर्कुलेशन और वो वाटर लॉगिंग की कंडीशन ना हो। रजिस्ट कंपैक्शन, मतलब अगर कोई उसे ज़बरदस्ती दबाए तो ज़्यादा ऐसा भी नहीं कि वो बिल्कुल नहीं दब रही या बहुत ज़्यादा दब रही, तो वो थोड़ा हो उसमें। और रजिस्ट इरोजन, एकदम उड़े भी नहीं, तो तीनों चीज़ें होनी चाहिए इसमें। अब इसमें अपना अगला पॉइंट आता है वो है सॉइल डेंसिटी। सॉइल डेंसिटी पे दो टाइप के क्वेश्चन आते हैं, या तो आपसे वो पूछेगा कि पार्टिकल डेंसिटी क्या होती है और बल्क डेंसिटी क्या होती है, और ख़ासकर ये पूछ लेते हैं कि किसमें जो अपना स्पेस है वो काउंट होता है या नहीं होता है। और अगर बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट क्वेश्चन बनाया, खासकर अगर आईसीआर जैसे एग्जाम है, तो वहाँ पर आपसे इसकी यूनिट पूछ लेता है कि इसकी यूनिट क्या है, वो होता है ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं पार्टिकल डेंसिटी। अब पार्टिकल का मतलब नाम से ही क्लियर है कि यहाँ पर आप क्या करोगे कि केवल जो पार्टिकल है, पार्टिकल को इकट्ठा करके उन्हें एक, एक किसी स्पेस में कॉम्पैक्ट कर दोगे। मतलब अगर इन्हें हंड्रेड परसेंट सॉलिड कर दोगे तो वो अपनी निकलेगी पार्टिकल डेंसिटी। लेकिन जो अपनी सॉइल होती है वो जनरली ये सॉलिड नहीं होती है, उसमें क्या होगा, बीच बीच में स्पेस होता है। तो ये जो स्पेस है, मतलब एक तरफ सॉलिड और दूसरी तरफ स्पेस, इसका एक मिलके एक कॉम्बिनेशन बना होता है। तो जो इस टाइप की सॉइल है जिसमें ये अपना सॉइल का एक मिनरल्स या पार्टिकल होगा, बीच में स्पेस होगा, तो इसे बोलते हैं बल्क डेंसिटी।
जैसे आप सामान को अगर बल्क में लोगे तो उसमें बीच बीच में बहुत सारी चीज़ें खाली पीली की चीज़ें आ जाती हैं, तो वो है बल्क डेंसिटी। तो आपको याद ये रखना है कि अगर जो मिनरल हैं उनको अगर आप बिल्कुल एग्जैक्टली केवल पार्टिकल फॉर्म में लोगे उसको बोलेंगे पार्टिकल डेंसिटी। अगर उसके साथ एयर स्पेस भी काउंट है तो वही यूनिट वॉल्यूम का जो होगा तो उसे बोलेंगे अपन बल्क डेंसिटी। तो ऑब्वियसली अगर आपसे वेट की बात की जाए तो पर यूनिट वॉल्यूम में वेट सबसे ज़्यादा किसका होगा? ऑब्वियसली अपने सॉलिड वाले का ज़्यादा होगा। तो पार्टिकल डेंसिटी जो है वो ज़्यादा होती है कंपेयर टू बल्क डेंसिटी। इससे यानी कि जो अपनी आपको एक स्टैंडर्ड सॉइल ले लो, जैसे कि क्ले सॉइल है, क्ले सॉइल में जो स्पेस है वो क्ले सॉइल में जो स्पेस है वो ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट होता है। इसका मतलब ये है कि उसमें सॉलिड जो मटेरियल है वो फिफ्टी परसेंट कम हो गया। तो अगर सॉलिड का जो इसकी अगर बात की जाए कि इसकी वेट क्या होता है तो इसका एक स्टैंडर्ड वेट है टू पॉइंट सिक्स सिक्स ग्राम। तो जो पार्टिकल डेंसिटी है वो ये होती है two point six six gram per centimetre cube. Gram इसकी यूनिट क्या है? ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो बल्क डेंसिटी क्या होगी? फिफ्टी परसेंट, यानी कि ये हो गए अपने one point three three gram per centimetre cube. अब ये one point three three two point six six I C R वालों को याद रखना है, ए सी एफ वाले छोड़ सकते हैं। अपन को यहाँ पर जो क्वेश्चन आएगा वो यही आएगा कि किसमें जो वॉल्यूम मतलब जो एयर स्पेस है उसे काउंट किया जाता है, किसमें नहीं किया जाता है। दूसरा इसकी यूनिट क्या है। और थर्ड सिंपल सी बात की जाए कि अगर ये जो सॉइल डेंसिटी है इसका हमारे लिए स्टडी करने का पर्पज क्या है। पर्पज है, देखो जो सॉइल जितनी ज़्यादा बल्की होगी, मतलब जितनी ज़्यादा वो फूली होगी, वो प्लांट की ग्रोथ के लिए उतनी अच्छी होगी, क्योंकि उसमें उतना ज़्यादा एयर स्पेस होगा, उसमें उतनी अच्छी मॉइस्चर होगी, उसमें उतना अच्छा एयर होगी, तो उतनी ज़्यादा ऑक्सीजन होगी। तो जो रूट्स हैं उन्हें ज़्यादा अच्छी ऑक्सीजन मिलेगी, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म सॉइल के अंदर रह रहा है उन्हें प्रॉपरली ऑक्सीजन मिलेगी, तो प्रॉपरली ग्रोथ करेंगे। तो जो सॉइल का जो फोना और फ्लोरा है वो प्रॉपरली ग्रोथ कर पाएँगे। तो ये बल्कि जो है मतलब मोटापन जो सॉइल का ये अपने लिए बेनिफिशियल है। लेकिन सॉइल जो है जितनी सॉलिड होगी, यानी जितनी उसकी पार्टिकल डेंसिटी टाइप की तरफ मूव करेंगे, सॉइल में अदर चीज़ें हट जाती हैं, तो ये सॉइल थोड़ी एक निर्जीव टाइप की हो जाती है जो अपनी क्रॉप को ज़्यादा सपोर्ट नहीं करती है। अब सॉइल डेंसिटी पे क्वेश्चन देख लेते हैं, which one among the following has the constant value. किसकी वैल्यू है जो कांस्टेंट होती है, बल्क डेंसिटी की, पार्टिकल डेंसिटी की, पोरोसिटी की या विस्कोसिटी की। देखो पार्टिकल डेंसिटी किसी भी पार्टिकल को जब आपने इकट्ठा करके एक साथ ठोक पीट करके उन्हें थोक के भाव में यहाँ पर भर दिया है तो उनकी जो रहेगी वो रहेगी, ये कभी चेंज नहीं हो सकती। बल्क डेंसिटी के साथ ऐसा है, यहाँ पर अगर देख लो कि जैसे ये था, अगर आपने यहाँ पर ऊपर ट्रैक्टर को लेकर के जेसीबी चढ़ा दी उसकी मिट्टी के ऊपर, तो ये प्रेशर से थोड़ी दब जाएगी, तो इसका जो हवा है वो थोड़ी निकल जाएगी, तो इसकी बल्क डेंसिटी थोड़ी बढ़ गई। वो 1.33 थी, वो सपोज आपने 1.5 कर दी। या फिर आपने यहाँ पर कोई रोटावेटर लगा के मिट्टी को खोद के फेंक दिया, तो क्या होगा, आपने वहाँ पर अंदर जा कर के हवा और भर दी, तो आपने इसकी बल्क डेंसिटी कम कर दी। तो ये जो बल्क डेंसिटी है ये चेंज हो सकती है।
बल्क डेंसिटी मतलब पोर स्पेस, तो पोरोसिटी मतलब मिट्टी में कितने पोर है, तो पोरोसिटी या बल्क डेंसिटी ये चेंज हो जाती है। लेकिन पार्टिकल डेंसिटी किसी भी चीज़ की कोई भी पार्टिकल है वो चेंज नहीं होती है, क्योंकि पार्टिकल डेंसिटी को तो पर्पज ही है कि आपने कोई मिट्टी ली, उसको सॉलिड फॉर्म में दबा दबा के थोक के भाव में इकट्ठा भर दिया, अब आप उसका वॉल्यूम ले रहे हैं जहाँ उसका पूरा स्पेस हटा करके, तो वो तो चाहे आप कुछ भी कर लो, जब भी वैसे करोगे एक, एक टाइप के पार्टिकल का जो वेट है वो सेम आएगा। विस्कोसिटी का मतलब श्यानता से होती है, जैसे अपना जो लिक्विड है वो कम विस्कस होगा तो जैसे अपना जैम है वो कम विस्कस है, पानी है बहुत ज़्यादा विस्कस है, तो विस्कोसिटी का इससे ज़्यादा कुछ लेना देना होता नहीं है, और वैसे भी विस्कोसिटी की वैल्यू डिफ्रेंशिएट कर जाती है। इसमें एक और आता है, वो है सॉइल का कलर। देखो सॉइल के कलर पे बहुत सारी चीज़ें हैं, यहाँ पर भी जैसे अदर जो प्रॉपर्टी है इन पर भी बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन यहाँ पर डिस्कशन का पर्पज़ ये नहीं कि इसलिए नहीं है क्योंकि उन पर अपने लिए इम्पोर्टेंट पार्ट नहीं है जो क्वेश्चन अपने लिए आए एसीएफ के पर्पज़ के लिए। आईसीआर वालों के लिए जो अपनी दास की बुक है वो पूरी पढ़नी पड़ेगी ऑलमोस्ट। यहाँ सॉइल कलर से आपसे कोई डिस्कवरी नहीं करने वाले कि सॉइल कलर पर क्या है या ह्यू वैल्यू क्रोमा की क्या वैल्यू होती है, उन चीज़ों पे अपने क्वेश्चन नहीं आएंगे। आपको सॉइल कलर से क्वेश्चन जो आते हैं, जैसे अपन एक तो अपने पास पुराना ट्रेडिशन है, मिट्टी थोड़ी काली दिख रही तो बोल दिया काली सॉइल, लाल दिख रही है लाल मिट्टी, गेरुआ दिख रही गेरुआ मिट्टी। लेकिन जब आप साइंटिफिक लेवल पे जाते हो तो इन इस टाइप से काम नहीं चलते हैं। फिर उनको क्या करना होता है, उनके तीन चलते हैं, तो ऐसी बहुत सारे काम आए, उनमें से एक ने आए मून सेल, उन्होंने अपना एक कलर चार्ट दे दिया। तो आपको जो याद आना रखना है, जो क्वेश्चन आएगा तो याद रखना कि ये जो मून सेल कलर चार्ट है, मून सेल कलर चार्ट जो है वो सॉइल के कलर को क्लासीफाई करने में हेल्प करता है। और जो मून सेल कलर चार्ट है ये तीन पिलर पर बेस होता है, इन्हें बोलते हैं ह्यू, वैल्यू और क्रोमा। इनके क्या मतलब है ह्यू वैल्यू क्रोमा का, उससे अपन को कुछ मुसर नहीं बदलना है, बस आपको इतना याद रखो कि soil colour Munsell colour chart soil colour के लिए है, और ये कलर चार्ट तीन पॉइंट पर बेस है, एक है ह्यू, दूसरा वैल्यू और तीसरा क्रोमा। इतना हो गया, काम खत्म अपना। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे फेयर एंड लवली वाले वो ऐड करते हैं, जिसमें एक स्टेप दिखा दी जाती है और वो स्टेप में इस टाइप की मार्किंग होती है और बोलते हैं कि सात दिन में, दस दिन में, पंद्रह दिन में अपना कलर है गोरापन आ जाएगा। तो उससे अपनी स्किन को ना कंपेयर कर लो कि अभी टोन का कितना और बाद में कितना आएगा। तो ये जो दिखा रहे हैं सेम थिंग है, बस उसमें एक ही कलर होता है जो वाइट तरफ को जा रहा है, बस यहाँ पर तीन अलग अलग कलर होते हैं क्योंकि यहाँ पर सभी रंगों को लेके चलना होता है।
सॉइल कलर के बाद आता है सॉइल की एयर का मुद्दा, कि मिट्टी में जो एयर है वो कितनी होगी और कैसे मिट्टी के अंदर पहुँचती है। अब देखो, अगर अपनी मिट्टी की बात की जाए तो अपने पास मिट्टी दो टाइप की होगी। एक ऐसी है जो तालाब वगैरह है, यानी कि यहाँ पर एक्सेस में मॉइस्चर है, तो यहाँ पर तो ये पानी अंदर स्पेस में जो अपने पास होता है, अपने यहाँ पर स्टार्टिंग में पढ़ा था कि 45 या 50 परसेंट जो पार्ट है वो तो मिनरल्स है, जिसमें 45 परसेंट जो अपने इनऑर्गेनिक है और 5 परसेंट ऑर्गेनिक है। यहाँ पर जो पढ़ा था उसमें 25-25 कर रखा था, 25 पानी और 25 पानी, मतलब 25 हवा पानी, 25-25। तो यहाँ पर क्या है कि जब मॉइस्चर जो है वो ज़्यादा है तो यहाँ पर हवा बहुत कम हो जाएगी, यहाँ हो जाएगी वाटर लॉगिंग। लेकिन ये वाला जो रीजन है यहाँ पर वाटर जो एयर का उसका एक्सचेंज अच्छी तरह से होता है। अब यहाँ पर जो एक्सचेंज होता है एयर का, तो एयर के एक्सचेंज के दो प्रोसेस हैं, एक तो होता है डिफ्यूजन और दूसरा होता है मास फ्लो। ये दो चीज़ों पर ध्यान रखो कि सॉइल में जो ऑक्सीजन या गैसेस का जो एक्सचेंज होता है वो दो टाइप से होता है, एक मास फ्लो और दूसरा होता है डिफ्यूजन। पहले अपन मास फ्लो को देख लेते हैं ये कैसे होता है। जैसे यहाँ पर गर्मियों का टाइम है, गर्मियों में ने ज़मीन को क्या कर दिया, हीटअप कर दिया। हीटअप करेगी, जब ज़मीन हीटअप होगी तो अंदर की गैस गर्म होगी, गैस फैलेगी, फैलेगी तो जो नीचे तो जा नहीं पाएगी, तो गैस दिन के टाइम पे बाहर निकल जाएगी। जब रात में ये मिट्टी ठंडी होगी, एटमॉस्फेयर ठंडा होगा, तो अंदर की एयर सिकुड़ेगी, सिकुड़ेगी तो उसका वॉल्यूम साइज कम हो जाएगा, कम हो जाएगा तो ऊपर से एयर अंदर इंटर कर जाएगी। तो इस टाइप से इसके सिकुड़ने फैलने से भी बहुत सारी मिट्टी जो है वो जो एयर है वो अंदर जाती है। तो ये किससे जाता है, प्रेशर ग्रेडियंट से। तो ये मास फ्लो हो रहा है इसका, किससे, प्रेशर ग्रेडियंट से। Expansion contraction of soil air वो जो है। दूसरा है डिफ्यूजन। डिफ्यूजन मतलब नॉर्मल सी प्रेशर जो है वो कंसंट्रेशन ग्रेडियंट चलता है। कंसंट्रेशन ग्रेडियंट जैसे कि आपके पास दो चैम्बर हैं, अगर इसमें CO2 है वो 40 परसेंट है और ऑक्सीजन है वो 60 परसेंट है। दूसरा यहाँ पर ऑक्सीजन 40 है, CO2 60 percent है। तो क्योंकि CO2 यहाँ ज़्यादा है, यहाँ कम है, यहाँ ज़्यादा है, तो ये क्या हुआ, इधर वाली CO2 इधर मूव करने लगेगी और ऑक्सीजन इधर से इधर मूव करने लगती है। तो ये हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ मूव करती है, इसे बोलते हैं कंसंट्रेशन ग्रेडियंट। लेकिन ये प्रोसेस धीरे धीरे होती है, लेकिन होती है। और ये क्या है, डिफ्यूजन। लेकिन अगर ब्रॉड लेवल पर देखा जाए तो ये जो मास फ्लो है ये थोड़ा कम ही होता है। ये देखो सर्दियों में, मतलब गर्मियों में हो गया, सर्दियों में ज़्यादा फर्क पड़ने वाला नहीं है। बहुत सारी जगह क्या करते हैं कि अपन मिट्टी पर कहीं कोई कुछ कवर कर रखा है, कहीं कुछ कर रखा है। तो अपने यहाँ ज़्यादातर जो अपना प्रोसेस होता है वो नब्बे परसेंट अपना गैस एक्सचेंज ये डिफ्यूजन से ही होता है। तो याद रखो कि अपना दो प्रोसेस है, एक डिफ्यूजन है, एक दूसरा मास फ्लो है। ये कंसंट्रेशन ग्रेडियंट से होता है, ये प्रेशर ग्रेडियंट से होता है, और ज़्यादातर जो 90 परसेंट है वो अपना गैसियस एक्सचेंज इसी से होता है, डिफ्यूजन से।
दूसरा, अगर सॉइल एयर पे आपका कोई क्वेश्चन आता है तो वो आता है सी ओ टू की कंसंट्रेशन से। देखो हमारी जो एयर है, एयर में अपना ऑक्सीजन कितना है, अपन बोलते हैं एयर में जो है वो इक्कीस परसेंट है, और सी ओ टू कितना है वो अपना है पॉइंट जीरो थ्री परसेंट। इसे रिमेंबर करें क्योंकि गलती से एग्जाम में क्या होता है वो पॉइंट जीरो थ्री की जगह पॉइंट जीरो जीरो थ्री दे देते हैं और हम इसी को लगा करके आ जाते हैं। यहाँ पर अपन ने जो क्ले पार्टिकल है उसका पढ़ा था पॉइंट जीरो जीरो टू, दो जीरो के बाद दो, और ये भी एम एम। अक्सर गलतियाँ ये हो जाती कि एम एम ये क्ले पार्टिकल घुस जाता है या सी ओ टू के कंसंट्रेशन में और गड़बड़ा जाते हैं। तो याद रहे कि ये पॉइंट जीरो जीरो थ्री नहीं है, यहाँ पॉइंट जीरो थ्री है, ये राइट है। तो एटमॉस्फेयर में जो सी ओ टू है वो पॉइंट जीरो थ्री परसेंट है। ये बात सही है कि आज के टाइम पे ये पॉइंट जीरो फोर हो गई है, लेकिन क्योंकि अपने जो ज़्यादातर एग्जाम है वो पुराने डाटा पे चल रहा है तो बस वही लिखा हुआ है यहाँ। तो ये पॉइंट जीरो थ्री परसेंट है और ऑक्सीजन है इतनी। लेकिन अगर आप मिट्टी की बात करेंगे तो मिट्टी में क्या है, बहुत सारी जो जड़ें हैं वो ऑक्सीजन को यूज कर लेती हैं, जो ऑर्गेनिज्म है लिविंग थिंग है वो भी ऑक्सीजन को यूज कर लेते हैं, तो वहाँ पर सी ओ टू का जो लेवल है वो थोड़ा ज़्यादा बढ़ जाता है, वो दस गुना ज़्यादा होता है। दस गुना का मतलब ये पॉइंट जीरो थ्री से हो गया पॉइंट थ्री, मतलब क्या हो गया टेन टाइम, टेन टाइम ज़्यादा हो गया। और जो ऑक्सीजन है वो थोड़ा कम हो जाए क्योंकि कंज्यूम कर ली तो इक्कीस परसेंट के कंपेयर में ये है बीस परसेंट। नाइट्रोजन ना तो एयर में यूज़ होती है, ना ही जो अंदर मिट्टी के अंदर नाइट्रोजन है उसमें यूज़ होता है। तो ये अपनी जो सेवेंटी एट के समथिंग रहती है वो सेवेंटी एट ही रहती है। तो इस सी ओ टू के लेवल जो है इस पर क्वेश्चन आता है कि सी ओ टू का जो लेवल है सॉइल के अंदर वो कितना हो जाता है। तो या तो वो आपसे पूछेंगे पॉइंट जीरो थ्री, ये point three, point zero three या पॉइंट जीरो जीरो थ्री, इस टाइप के आंसर दे देते हैं। तो अपना पॉइंट थ्री आएगा किसमें, सॉइल के अंदर में। या फिर दूसरा क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि जो सॉइल है उसके अंदर जो सी ओ टू का लेवल है वो कितना बढ़ जाता है, तो वो लगभग एयर के कंपेयर में दस गुना ज़्यादा होता है। अपने एटमॉस्फेरिक एयर में जो सी ओ टू का लेवल है उसके कंपेयर में दस गुना ज़्यादा होता है सॉइल में। और तीसरा क्वेश्चन अपने इसके जो डिफ्यूजन और मास फ्लो है उस पर आ सकता है। इसके बाद अगला पॉइंट आता है वो है अपना सॉइल वाटर। आखिर मिट्टी में पानी के टाइप। मिट्टी में जो पानी होता है वो चार टाइप का होता है। जैसे कि ये है क्ले मिनरल्स। ये क्ले, क्ले मिनरल्स जो है इसमें मान के चलो जैसे कैल्शियम कार्बोनेट है, सी ए सी ओ थ्री ले लो, इसने हाइड्रोक्साइड बना लिया एच टू ओ के साथ, ये हाइड्रेट है थ्री एच टू है। तो ये जो पानी है इसके साथ केमिकली बॉन्ड हो गया, इसे बोलते हैं केमिकल बॉन्ड वाटर। ये जो केमिकल बॉन्ड वाटर है ये मिनरल्स के साथ अंदर घुसा रखा है, अंदर घुस रखा है। ये जो अपनी जड़ें हैं पेड़ों की, किसी भी कंडीशन में इस केमिकल बॉन्ड वाटर को यूज नहीं कर सकती, वो बिल्कुल उसके साथ मिनरल्स के साथ अंदर है, वो एक टाइप से अनअवेलेबल फॉर्म है, उसका कुछ हो ही नहीं सकता है।
दूसरा वाटर होता है वो क्या है कि जैसे आप किसी पानी की बाल्टी में उंगली डाल दो और वापस निकाल लो तो जो पानी है वो आपकी उंगली के चारों तरफ चिपक जाएगा। वैसे ही है कि पानी अगर यहाँ पर आया तो वो कहीं ना कहीं मिनरल्स की जो सरफेस है उस पर चिपक सा जाता है। इसे बोलते हैं हाइग्रोस्कोपिक मॉइस्चर या हाइग्रोस्कोपिक वाटर। अब क्योंकि हाइग्रोस्कोपिक है वो भी इतना कम होता है कि प्लांट की रूट है उससे नहीं ले पाती है। दूसरा हाइग्रोस्कोपिक किससे जुड़ा, कुछ ना कुछ फोर्स होगा इस मिनरल्स का, उसी की वजह से कनेक्ट हो गया है। तो ये अवेलेबल, इसको हाइग्रोस्कोपिक वाटर को भी लेना, इसके लिए पेड़ को उससे एब्जॉर्ब करना उसकी औकात के बाहर होता है। तो ना तो वो केमिकल बॉन्ड वाटर को ले सकता है और ना ही हाइग्रोस्कोपिक वाटर को। तीसरा जो वाटर है इसे बोलते हैं कैपिलरी वाटर, जो इनके बीच के स्पेस में भर रखा है। ये क्योंकि ये फ्री वाटर है तो जो जड़ों जड़ें होती हैं पेड़ों की वो इसी वाटर को एब्जॉर्ब करती है। एक टाइप से फिल वाटर है जिसे वो एब्जॉर्ब कर सकते हैं। तो ये कैपिलरी वाटर जो है यही वाटर होता है जिसे पेड़ एब्जॉर्ब करते हैं। इस पर कई बार क्वेश्चन आता है। एक चौथा है जिसे बोलते हैं ग्रेविटेशनल वाटर। ये क्या होता है, जैसे कि अपनी मिट्टी का प्रोफाइल है, आप यहाँ पर पानी डालते जाओगे डालते जाओगे तो पहले तो ये मिट्टी पानी को एब्जॉर्ब करती रहेगी। जब इसकी एक लिमिट है, इसे बोलते हैं water holding capacity, water holding capacity. तो जब वाटर उसकी कैपेसिटी से ज़्यादा हो जाएगी, उसकी जो क्षमता जितनी वाटर को लेकर के चलने की है, मतलब उसका पहले उसने जो वाटर थोड़ा बहुत डालोगे तो वो अपने सीधा जो हाइग्रोस्कोपिक में चला गया, और डाला तो उसने अपनी कैपिलरी को फिल कर दिया, और ऊपर डाल दिया आपने, तो अब वो वाटर को कहीं संभाल नहीं सकता, तो वाटर जो है वो सीधा नीचे चला जाएगा और वो जा कर के नीचे ग्राउंड वाटर में चला जाएगा। तो क्योंकि ये जो वाटर है जो है जैसे ग्रेविटेशनल वाटर, क्यों? क्योंकि ग्रेविटी के फोर्स की वजह से नीचे की तरफ मूव कर रहा है, ये वाटर वाटर वहाँ पर रहा ही नहीं जहाँ पर प्लांट की रूट्स हैं, तो ये ग्रेविटेशनल वाटर भी प्लांट के लिए अनअवेलेबल फॉर्म में चला गया। तो सॉइल वाटर की बात की जाए तो सॉइल में चार टाइप का वाटर है, जिसमें केवल कैपिलरी वाटर ही है जिसे प्लांट एब्जॉर्ब कर पाते हैं, और रिमेनिंग जो तीन है वो अनअवेलेबल फॉर्म में है प्लांट के लिए। फिर यहाँ पर उससे क्वेश्चन रिलेटेड आएंगे कि ratio of volume of water present in soil to the volume of pore, मतलब एक ये वही पुरानी चीज़ें घिसपिट के आ रही हैं, ये पचास परसेंट अपना हो गया, ये अपना पच्चीस पच्चीस हो गया। इसने बोला है वॉल्यूम ऑफ वाटर और वॉल्यूम ऑफ जो पोर है उसके बीच का जो रेशियो है उसे क्या बोलोगे। एक है ग्रेव ग्रेविमेट्रिक वाटर कंटेंट, कोई मतलब नहीं है। Degree of saturation, volumetric water content छोड़ो। पोरोसिटी, पोरोसिटी का मतलब इसके अंदर सॉइल जो है उसके अंदर कितना पोर है, कितने ज़्यादा स्पेस है। तो पोरोसिटी का या वाटर से क्या लेना देना, तो यहाँ पर है डिग्री ऑफ सैचुरेशन।
इसका आंसर ये जाएगा। कैसे? अगर ये मिट्टी है, ये नॉर्मल है, नॉर्मल सैचुरेटेड है, तो क्या होगा, इसमें 25% स्पेस होगी और 25% वाटर। अगर ये मिट्टी अनसैचुरेटेड है, इसका मतलब है इसमें जो 25% वाटर चाहिए था वो वाटर कम है, एयर स्पेस ज़्यादा है। बिल्कुल ड्राई कर दी मतलब पानी गायब है, पूरा 50% स्पेस है। ओवर सैचुरेटेड मतलब ये बिल्कुल फुल सैचुरेटेड कर दी, इसका मतलब ये इसमें पूरा पानी भर दिया आपने फुल सैचुरेटेड में, अब कुछ नहीं हो सकता। और ओवर सैचुरेटेड का मतलब इसमें है, इसका जो कुछ होना था वो तो पूरा फिलअप हो चुका, अब तो पानी नीचे जा रहा है। तो ये जो स्पेस और वाटर की जो लड़ाई है, इसे क्या बोल सकते हैं, डिग्री ऑफ सैचुरेशन। अब यहाँ पर दूसरा है water holding capacity in soil. कौन सी सॉइल है जिसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी सबसे हाईएस्ट है? देखो वाटर कहाँ होल्ड किया जाता है, ये जो मिनरल्स हैं इनके बीच की जो स्पेस है उसमें वाटर को होल्ड किया जाता है। जिस सॉइल में जितना ज़्यादा स्पेस होगा उसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी उतनी ज़्यादा होगी। अब अगर अपने जैसे सैंड सॉइल है, सैंडी सॉइल है, सैंडी सॉइल में ज़्यादातर तो पार्ट अपने सैंड के पार्टिकल जो बड़े-बड़े होते हैं वही कवर कर लेते हैं। अपन को सैंड के पार्टिकल के बीच में लग सकता है आपको कि यहाँ तो बहुत बड़ा-बड़ा स्पेस है, लेकिन रिलेटिवली देखा जाए तो ये पार्टिकल बहुत बड़ा एरिया कवर कर लेते हैं। तो इनका जो स्पेस है सैंड का, सैंड में जो एयर स्पेस है वो मुश्किल से 25 से 30% ही टोटल एरिया का 25 से 30% ही एयर स्पेस होता है। उससे थोड़ा ज़्यादा होता है सिल्ट में। और जो क्ले सॉइल है उसमें जो पार्टिकल साइज है वो बिल्कुल बारीक होते हैं। तो टोटल देखा जाए तो वहाँ पर एयर भी लगभग 50% स्पेस बना लेती है, 50%। तो सबसे ज़्यादा जो एयर स्पेस है वो होता है क्ले सॉइल में, टोटल वॉल्यूम का 50%। तो अगर 50% स्पेस है तो वाटर सबसे ज़्यादा कौन होल्ड करेगा? Clay soil. तो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी सबसे ज़्यादा किसकी होती है? क्ले सॉइल की। और इसका कैपिलरी फोर्स इतना ज़्यादा एक्टिव होता है कि अगर क्ले सॉइल का आपने कुछ बना के रख दो और इसमें आप ऐसे भी समझ लो कि अगर एक ट्रक लेके आओ पानी का और रेती ले यानी कि सैंडी सॉइल में भी ट्रक छोड़ दो, पूरा एक ट्रक छोड़ दोगे, वो पूरा आपकी इंदिरा गांधी कैनाल का पानी जो भी रेत में छोड़ दो पूरा गायब हो जाता है। लेकिन यूपी के किसी मिट्टी में आप छोड़ दो, क्ले वाले में दो ट्रक पानी छोड़ दो, वो वहाँ पर चार दिन बाद भी भरा मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि इसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी इतनी ज़्यादा होती है कि वो पकड़ के रखता है, वो पानी नीचे परकुलेट ही नहीं होने देता। तो पानी ऊपर जो भरा है वो वहीं पर भरा रह जाता है। तो सबसे ज़्यादा वाटर होल्डिंग कैपेसिटी किसकी होती है? क्ले सॉइल की होती है। और सबसे कम किसकी होगी? ये सैंडी सॉइल की। Percentage of water left in soil when plant wilt.
इनका कहना है, देखो एक विल्टिंग से रिलेटेड मुद्दा है, उसको भी यहाँ डिस्कस कर लेते हैं। ये जो सॉइल है इसके पास सपोज 25% वाटर चाहिए और 25% मॉइस्चर चाहिए, वो 25% वाटर और 25% एयर स्पेस। एक नॉर्मल कंडीशन में प्लांट है वो इससे वाटर लेता है। अगर ये एयर पूरी की पूरी तरह से, ये जो अपनी मिट्टी है वो पूरी तरह से सैचुरेटेड है, तो इसे अपन बोल सकते हैं कि एक फील्ड की कितनी कैपेसिटी है उसने अपने हिसाब से वाटर, जो वाटर है उसे ले रखा है और उसके हिसाब से प्लांट यहाँ पर वाटर एब्जॉर्ब करता रहता है। धीरे धीरे जब प्लांट एब्जॉर्ब करता जाएगा तो मिट्टी में जो वाटर है उसकी कमी पड़ती जाएगी। तो जैसे कमी पड़ेगी, जो मिट्टी के पार्टिकल है वो वाटर को और उतनी होल्ड, उतनी स्ट्रॉन्ग तरीके से पकड़ते जाएंगे और पेड़ यहाँ पर जितनी कमी पड़ती जाएगी उतनी तेज़ी से इसे खींचने का काम लगेगा। तो एक टाइम ऐसा आएगा जब इसके मिट्टी के पार्टिकल का वाटर खींचने का और जो अपने प्लांट है उसकी रूट जो है इनका जो वाटर खींचने का जो फोर्स है वो इक्वल हो जाएगा। जब इक्वल हो जाएगा तो ये प्लांट जो है वो वाटर एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पर इसमें कैरेक्टर आ जाएंगे पानी की कमी के, इसे बोलते हैं विल्टिंग कॉफिशिएंट। तो ये आपको समझिए, टर्जिडिटी अलग ही मुद्दा है, यहाँ पर फील्ड कैपेसिटी मतलब ये टोटल कितना कर सकता है। तो ये अपना जो आंसर आएगा वो ये विल्टिंग कॉफिशिएंट का है। अब यहाँ तक जो सॉइल के अपने फिजिकल प्रॉपर्टीज थी वो ख़त्म हो गई। अब यहाँ पर आते हैं अपने केमिकल प्रॉपर्टी, ये दूसरा वाला पार्ट है जिसमें आएगा सॉइल का पीएच। पीएच बेस पे यहाँ पर ज़्यादा चीज़ें नहीं है, आप इन सबको पढ़ लेना। पीएच और पीएफ स्केल पे बताना था। तो पीएच में क्या होता है कि जो पीएच स्केल है वो होती है अपनी वन से फोर्टीन तक। सेवन है वो न्यूट्रल होता है, सेवन से नीचे जो चीज़ें होती हैं उन्हें बोलते हैं एसिडिक, और सेवन से ऊपर होता है उन्हें बोलते हैं एल्केलाइन। मतलब ये इधर होती हैं अम्लीय और इधर होती हैं क्षारीय, क्षारीय बोलते हैं ना, क्षार यानी कि basic, basic not alkaline, basic. अब इस स्केल में एक और इशू है, ये जो सेवन है आपसे एक तो ये पूछा जाता है कि ये पीएच स्केल कितने से कितनी तक होती है, तो ये होती है वन टू फोर्टीन, इस बात को याद रखें आप। सेकंड थिंग आपसे पूछा जाएगा कि एसिडिक कब है, तो सेवन से नीचे है, बेसिक कब है, जब सेवन से ऊपर। अब बेसिक और एल्कलाइन में थोड़ा कन्फ्यूजन हो जाता है, तो सेवन से ऊपर है इसे क्या बोलेंगे, बेसिक। बेसिक कहाँ से है, सेवन से शुरू होकर चौदह तक है। लेकिन यहाँ पर जो 8.5 है उससे ऊपर के जो होते हैं उनको अपन एल्कलाइन भी बोल देते हैं। 8.5 से लगभग 10.5 तक का जो पीएच होता है, जहाँ पर ज़्यादा ही एल्कलाइन है, मतलब सोडियम और पोटेशियम के जो सल्फेट और कार्बोनेट वगैरह होते हैं, तो वहाँ की सॉइल को एल्कलाइन सॉइल बोलते हैं। तो जो पीएच है 8.5 से ऊपर के को इसे एल्कलाइन भी बोल देते हैं।
तो ये पीएच का जो है कि स्केल कितनी है, एसिडिक क्या होगा सेवन से नीचे, एल्कलाइन बेसिक होगा सेवन से ऊपर, एल्कलाइन क्या होगा एट पॉइंट फाइव से ऊपर। एक जो इससे क्वेश्चन जो आता है वो आ सकता है आपका कि आपकी जो नॉर्मल सॉइल है, यानी कि एक नॉर्मल सॉइल का, यानी कि स्टैंडर्ड जो सॉइल है जिस पर अच्छी फर्टाइल सॉइल है, उसका पीएच कितना होना चाहिए। तो फर्टाइल सॉइल का जनरली जो पीएच होता है वो साढ़े पाँच से साढ़े छः ये होना चाहिए। ये एक अच्छी सॉइल का, एक स्टैंडर्ड सॉइल का पीएच होना चाहिए। जैसे पूछ लिया जाता है कि नर्सरी सॉइल का पीएच क्या होना चाहिए, तो साढ़े पाँच से साढ़े छः के आसपास होना चाहिए। क्यों? क्योंकि इस पीएच पे जो ज़्यादातर मिनरल्स हैं, जो अपन सोलह सत्रह टाइप के जो मिनरल्स पढ़ते थे, वो इस पीएच पे अवेलेबल फॉर्म में होते हैं ज़्यादातर। जब आप नीचे पे चले जाओगे तो कुछ अनअवेलेबल हो जाएंगे, जैसे कि फास्फोरस। जब आप ऊपर पे जाओगे तो कुछ दूसरे होंगे जो यहाँ पर अनअवेलेबल फॉर्म में चले जाएंगे। तो इस पर ज़्यादातर रहते हैं। तो प्लांट की जो बेस्ट ग्रोथ होती है वो साढ़े पाँच से साढ़े छः पे होती है। दूसरा आपसे पूछा जाता है कि जो अपनी फॉरेस्ट सॉइल है वो कौन सी है, तो वो अपनी एसिडिक है। एक तीसरा भी क्वेश्चन आता है इस टाइप का कि जो अपना पीएच है सपोज सेवन था, अगर वो पीएच सिक्स हो गया तो उसकी जो एसिडिटी है वो कितने गुना बढ़ी है, सपोज वो दस गुना ऐसा कुछ रहता है उसका। तो इस टाइप के भी क्वेश्चन आते हैं, लेकिन ये डिफिकल्ट हैं, ज़्यादा आते नहीं हैं। दूसरा जो आता है वो है पीएफ स्केल। इसी टाइप की है, जैसे पीएच स्केल है उसी टाइप की है पीएफ स्केल। यहाँ पर आपसे क्वेश्चन आएगा, इसकी भी रेंज होती है, जो आईसीआर वाले हैं उन्हें रेंज याद रखना है। दूसरा अपना जो क्वेश्चन है वो याद रखना है कि ये पीएफ स्केल किसने दी, ये इस, इसको फील्ड ने दी, ये जो फील्ड वाले ने दी, ये काफ़ी काम का है, इस पर क्वेश्चन आ जाते हैं अपने। फिर बकाया क्या है, कैटायन एक्सचेंज है, एनायन एक्सचेंज है, बेस सेचुरेशन, इलेक्ट्रिक ईसी जो है, इससे सारी चीज़ें चलती रहती है। बस आपको ये पता होना चाहिए कि ये ईसी है, कैटायन एक्सचेंज है, या इसे लिख देते हैं CEC, cation exchange capacity, CEC। ये पता होना चाहिए कि ये सब केमिकल प्रॉपर्टी के पार्ट हैं, ये फिजिकल के या बायोलॉजिकल के तो नहीं है। अगली प्रॉपर्टी आती है बायोलॉजिकल, जो इसमें नहीं है। बायोलॉजिकल में क्या आएंगे कि एक सॉइल है, उसमें किस टाइप के ऑर्गेनिज्म है, कैचुआ है, प्लांट है, तो इसे बोलते हैं सॉइल फ्लोरा एंड फोना। तो ये देखो, फ्लोरा का मतलब फ्लावर मतलब प्लांट और फोना का मतलब एनिमल। तो जो सॉइल एनिमल और सॉइल प्लांट है उनकी डिस्कस कर लेते हैं। उसमें कि जैसे कैचुआ है तो जिसमें राइजोबियम वगैरह को देख लिया, अर्थवॉर्म को देख लिया, निमेटोड वगैरह को देख लिया, ये सारी जो चीज़ें माइकोराइजा वगैरह, इनको पहले स्टडी कर रखे तो वो अपने बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी में आ जाते थे। अब यहाँ पीएच की बात कर लेते हैं, जो क्वेश्चन है इससे रिलेटेड कि पीएच ऑफ एल्कलाइन सॉइल, तो एल्कलाइन का मैंने बोला सेलाइन और एल्कलाइन, ये जो है सेवन तक है पीएच जो आपका है सेवन से नीचे एसिडिक है, सेवन से ऊपर बेसिक है। अब यहाँ पर 8.5 है, उसके बाद अपन बोल देते हैं सेलाइन सॉइल। अब यहाँ पर एक बार देखना पड़ेगा, एक सॉइल जो है जो 8.5 से ऊपर का पीएच और दूसरा है 10.5 से ऊपर का पीएच। एक सॉइल होती है जिसे बोलते हैं सेलाइन और दूसरे को बोलते हैं एल्केलाइन। इसको एक बार कंफर्म कर लेना कि 8.5 से ऊपर वाले को किसे बोलेंगे और 10.5 से ऊपर वाले को किसे बोलते हैं। इसे जो आप पिछले स्लाइड में बोला था उससे एग्जैक्टली उसे एक बार कंफर्म और करना है, या आप मुझसे पूछ लेना तो यहाँ पर व्हाट्सएप पर कंफर्म करके बताएंगे, क्योंकि यहाँ पर बता देना थोड़ा ठीक नहीं होता है। दूसरा है पीएच ऑफ एसिडिक सॉइल, ये दा होगा the pH of acidic soil. Acidic soil का पीएच क्या होगा, तो वो होगा सात से नीचे। तो यहाँ पर लिखा है सात से ऊपर, यहाँ पर तो सबके सब ऊपर ही वाले हैं, यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक हुई है, इसका सात से नीचे जो होता है उसको एसिडिक बोलते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट है optimum pH of good nursery. एक गुड नर्सरी जो है उसका ऑप्टिमम पीएच क्या होना चाहिए। तो देखो बेसिक जो है अपने पास है वो यही है, साढ़े पाँच से साढ़े छः। अब इसके हिसाब से यहाँ देखो कुछ बैठ रहा है, अब यहाँ साढ़े पाँच से, यहाँ से पाँच से छः एक अच्छा ऑप्शन ये भी है, लेकिन ये साढ़े छः से साढ़े सात है, ये एक टाइप से न्यूट्रल के आसपास है, मतलब सात जो है वो पॉइंट फाइव इधर पॉइंट फाइव इधर। तो इसके बेटर में अब चार से पाँच ये थोड़ा ज़्यादा एसिडिक है, तो इसमें अपना पाँच से छः वाला है ये आंसर लगा दें, क्योंकि यही थोड़ा अपने साढ़े पाँच से साढ़े छः के पास में सबसे ज़्यादा नज़दीक है। यहाँ पर earthworm soil micro organism classified है, जैसे मैंने बोला कि इन्हें क्या बोलेंगे। अब अर्थवॉर्म मतलब क्या है, कीड़े हैं, सॉइल ऑर्गेनिज्म क्लासीफाइड, तो इन्हें क्या बोलेंगे, माइक्रो फ्लोरा है। ये अर्थवॉर्म क्या है, फ्लोरा तो नहीं है, फोना है, तो ये है फोना। अब यहाँ पर फोना ले लो। अब यहाँ पर इन्होंने बोला कि माइक्रो और मैक्रो, इनमें बस एक मुद्दा आता है कि कौन सा माइक्रो है और कौन सा मैक्रो है। तो अर्थवॉर्म है बड़ा होता है जिसे आप देख सकते हो, हालांकि इसे माइक्रो फोना ही बोला जाता है क्योंकि ये सब के सब छोटे होते हैं। मैक्रोफोना में अपने जो बड़े एनिमल हैं वो आएंगे, इंसान है, एलिफेंट है, तो इस टाइप से फोना जो है उसको क्लासीफाई किया जाता है। बहुत सारे बेस होते हैं, मैक्रो और माइक्रो के साइज पर कर सकते हैं, या सॉइल वाले हैं, एयर वाले हैं, लैंड वाले हैं। अब fertile soil is likely to have a pH value, एक जो फर्टाइल सॉइल है उसका पीएच वैल्यू क्या होनी चाहिए। तो अब इसके हिसाब से आप जाओगे तो ये छः सात लगा के आ जाओगे, क्योंकि ये बिल्कुल एल्कलाइन या सेलाइन एल्कलाइन में से कुछ आ जाती है, ये भी उसमें हाई जा रही है, ये बहुत ज़्यादा एसिडिक है, इसका नहीं हो पाता है। एक क्वेश्चन और देख लो, कभी-कभी आ जाता है कि जो अपना रेन, जो एसिड रेन है, एसिड रेन का जो पीएच है वो कितना होता है, तो वो जनरली पीएच जो होता है वो 5.5 से बिलो होता है एसिड रेन का। इस चीज़ को थोड़ा ध्यान रखो, इस पर कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं। तो अभी तक अपन ने जो सॉइल की जो प्रॉपर्टी थी, फिजिकल, केमिकल, बायोलॉजिकल, उस चीज़ को देख चुके थे। अब अपना सॉइल का लास्ट पार्ट है सॉइल का क्लासिफिकेशन।
क्लासिफिकेशन में क्या देखेंगे कि सॉइल को हम कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे, मतलब बांटेंगे कैसे। देखो, एक तो पुराना तरीका था, जैसे काली मिट्टी काली दिख गई तो काली है, लाल दिख गई तो लाल मिट्टी है, पीली दिख गई तो पीली मिट्टी है। लेकिन ये क्या है कि लोकल लेवल पे तो पॉसिबल है, लेकिन जब से ग्लोबलाइजेशन हुआ, डिफरेंट डिफरेंट एरिया के हैं, हज़ारों टाइप की मिट्टियाँ, तो उसको क्लासीफाई करना ये नॉर्मल ट्रेडिशनल मेथड से पॉसिबल नहीं है। फिर इसके लिए फिर अपने अपने लोगों ने घोड़े दौड़ाए, उनमें सबसे जो अच्छा तो जिसका घोड़ा दौड़ा वो था डोकुचेव। मैंने शायद आपको पहले भी कभी बताया होगा कि ये वेस्टर्न हिपोक्रेसी है कि आपको इस टाइप से ब्रेन वॉश किया गया कि सब कुछ, जैसे आज के टाइम पे ये लगता है कि जो कुछ भी चल रहा है दुनिया में साइंस के नाम पे वो यूएस या ब्रिटेन नहीं किया। लेकिन मैंने आपको शायद पहले बताया होगा कि हाँ हाँ इन्होंने नहीं किया। आप किसी भी फील्ड में जाओगे, चाहे आप न्यूक्लियर में जाओ, मेडिसिन में जाओ, सॉइल में जाओ, बॉटनी में जाओ, ये ज़्यादातर काम या तो रशियन ने करे होंगे या जर्मन ने किए होंगे। यहाँ पर जो सॉइल है उसका जो ऑर्डर है वो भी रशियन ने दिया, आज भी इसी को ही फॉलो करते हैं। लेकिन क्योंकि यूएस वालों ने फिर अपना ज़बरदस्ती, क्योंकि रशियन का फॉलो नहीं कर सकते, थोड़ा ईगो वाली बात है, तो उन्होंने अपना ज़बरदस्ती निकाल रखा है। लेकिन वो कुछ भी कर लें, पूरी दुनिया में आज भी जो माना जाता है वो ये रशियन की चलती है। तो यहाँ पर थे डोकुचेव, इन्होंने ये सॉइल को क्लासीफाई करने की कोशिश की। बोला कि देखो ऐसा करते हैं कि ये सॉइल कैसे पैदा हुई है, उसके जेनेसिस के बेस पे अगर हम क्लासीफाई करें तो हम एक टाइप से बोल सकते हैं कि ऐसी सॉइल जो सिमिलर जेनेसिस है, सेम टाइप से पैदा हुई हैं, उनको एक ग्रुप में रख सकते हैं जिससे उन्हें समझ सकते हैं। तो जो फर्स्ट टाइम जो जेनेसिस क्लासिफिकेशन दिया वो किसने दिया, वो दिया डोकुचेव ने। इन्होंने अपने क्लासिफिकेशन को नाम दिया, उसे दिया जोनेशन। तो कई बार इस टाइप से पूछा जाता है कि जो जोनैलिटी कॉन्सेप्ट है सॉइल क्लासिफिकेशन का वो किसने दिया, तो वो अपना आंसर आएगा डोकुचेव। अगर डोकुचेव ऑप्शन में नहीं मिला तो फिर अपन बोल्डविन लगा देते हैं, क्योंकि फिर बाद में उनके डोकुचेव के कॉन्सेप्ट में जो थोड़ी बहुत कमियां रह गई थी उसे बोल्डविन ने बाद में रिप्लेस कर दिया, रिमूव किया। अब इन्होंने डोकुचेव ने किस टाइप से किया, बोले पूरी दुनिया की जो सॉइल है उन्हें तीन टोकरियों में रख दिया। एक को बोला जोनल सॉइल, दूसरे को बोला इंटरजोनल सॉइल, तीसरे को बोला अजोनल सॉइल। पहले देखते हैं अजोनल सॉइल। इनका कहना है कि ये वो सॉइल हैं जिनका किसी भी क्लाइमेट वेदर से कोई लेना देना नहीं है, ये तो कहीं भी मिल जाती हैं। इसमें आती है अपनी एलुवियल सॉइल। एलुवियल सॉइल मतलब इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि ट्रॉपिकल है, सब ट्रॉपिकल है, टेम्परेट है, क्या है, कोई फ़र्क नहीं है। अगर कहीं भी पानी, जहाँ भी पानी बह रहा है, पानी जो भी जलोढ़ में, मतलब पानी को बह के जो मिट्टी लेके गया वो जहाँ जमा हुई उसे बोलते हैं एलुवियल, या हिंदी में बोलते हैं अपन जलोढ़ मिट्टी।
जलोढ़ मिट्टी। तो जहाँ भी ये बह के गया वो अपनी एलुवियल सॉइल हो गई। तो इसका ज्वाइन से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप ट्रॉपिकल के हो, सब ट्रॉपिकल को, टेम्परेट, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इसका। तो अजोनल सॉइल में आती है एलुवियल, इस चीज़ को याद रखें क्योंकि इस पर भी कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं। दूसरा आता है जोनल सॉइल। जोनल का मतलब ये सॉइल किसी पर्टिकुलर एनवायरनमेंट में ही बनेगी, इसके फॉर्मेशन के लिए एक पर्टिकुलर क्लाइमेटिक कंडीशन चाहिए होती है। जैसे कि आपको टुंड्रा सॉइल है, इसे टुंड्रा टाइप का वो क्लाइमेट चाहिए तभी ये बन पाएगी। दूसरा चेर्नोजन सॉइल, चेर्नोबिल से याद रहेगा रसिया का हुआ था ये। चेर्नोजन जो सॉइल है वो भी रसिया साइड में बनेगी, जो गिले सॉइल वाली थी। लेटराइट सॉइल जो मैंने आपको बताया, लेटराइट सॉइल कहाँ बनेगी, जहाँ हॉट एंड ह्यूमिड जैसी कंडीशन होंगी, जहाँ हॉट एंड ह्यूमिड होगी वहीं पे ये लेटराइट सॉइल बन पाएगी, अदरवाइज नहीं बन पाएगी। टुंड्रा सॉइल टुंड्रा वाली कंडीशन के लिए बनेगी, टुंड्रा चाहिए उसे। ये टुंड्रा सॉइल आपके यहाँ यूपी में या बिहार में तो नहीं बन सकती है, महाराष्ट्र अपनी जो राजस्थान में नहीं मिलेगी आपको। लेटराइट सॉइल भी आपको नहीं मिलेगी, लेटराइट कोई वेस्टर्न घाट जैसी कंडीशन चाहिए जो हॉट ह्यूमिड हो। तीसरी जो सॉइल होती है वो है इंटरजोनल सॉइल। ये कैसी सॉइल है, बोला कि क्या होता है कि जैसे अपने पास एक जोन है ये वाला, दूसरा जोन है ये वाला, तो ये बीच का पार्ट है जहाँ पर इस जोन का इफेक्ट धीरे धीरे कम हो रहा होता है और इसका इफेक्ट धीरे धीरे बढ़ रहा होता है। या इस साइड से जाओगे तो इसका इफेक्ट कम हो रहा होता है, इसका बढ़ रहा होता है। तो ये बीच की जो जोन है, जिसे अपन इकोलॉजी में एक टर्म बोलते हैं इकोटोन, वो एरिया जो दोनों तरफ से खिंचे बीच में फंसा हुआ, दोनों ही लोग उसे तान रहे हैं, वो है इकोटोन, इकोलॉजिकली तान रहे हैं। तो ये इंटरजोनल सॉइल वही है जो दो जोन के बीच में फंसा हुआ है, जिसमें जैसे अपनी आ जाती है बॉग सॉइल। बॉग सॉइल कैसी है, ये ऊपर है लैंड वाला जोन, ये कोई तालाब वाला है, पानी वाला इकोसिस्टम, ये लैंड वाला। ये जो बीच वाला जोन होती है, यहाँ की मिट्टी कौन सी है, ये है बॉग जोन, बॉग सॉइल। दूसरा यहाँ पर याद रखो ये रेंडाजीना सॉइल, सेलाइन सॉइल। तो सेलाइन एल्कलाइन है, बॉग सॉइल है, रेंडाजीना सॉइल। इसमें रेंडाजीना पूछा जा चुका है और बॉग सॉइल पूछा जा चुका है। बॉग सॉइल आसानी से याद हो जाता है, रेंडाजीना थोड़ा रट्टा मारना पड़ता है। तो यहाँ पर तीन टाइप की सॉइल है, जोनल है, इंटरजोनल है, अजोनल है। ये किसने दे दिया, डोकीचेव ने। अब ये तो रहा डोकीचेव का क्लासिफिकेशन। एक सॉइल के ऑर्डर भी होते हैं जो बारह ऑर्डर हैं, आप वहाँ पर ऑर्डर आपको इसलिए नहीं बताया जा रहा है क्योंकि पॉसिबिलिटी कि उनसे क्वेश्चन ना आए। और फिर मैं ऑर्डर बताऊंगा आपको, वही है रट्टा मार वाला काम थोड़ा और बढ़ जाएगा, इन चीज़ों में टाइम लगता है। तो अगर अपना एग्जाम एक्सटेंड हो जाता है तो फिर इन चीज़ों को फिर जो ऐसी चीज़ें हैं जिन पर अभी क्वेश्चन जनरली नहीं आते हैं, बहुत कम आते हैं, उनको बाद में देख लेंगे। अब अपना लास्ट पार्ट है इसमें इस कोर्स का, वो है अपना सॉइल टाइप इन इंडिया।
इंडिया में सॉइल के टाइप। तो सबसे पहले तो अपन जो सॉइल देखेंगे वो है एलुवियल। यहाँ पर पूरा का पूरा अपना जो यूपी बेल्ट आपको दिख रहा है ये पूरा एलुवियल से भर रखा है। यहाँ पर बिहार, ये बांग्लादेश कट गया, नहीं तो अपना ये भी बांग्लादेश भी पूरा एलुवियल होता है यहाँ पर। क्योंकि एलुवियल को क्या है, चाहे तो वो वाटर से हो या फिर ग्लेशियर होता है उससे अब एलुवियल से हो, तो अपने देश में जो सबसे ज़्यादा मिट्टी का पार्ट बनाता है वो एलुवियल होता है। टोटल जो अपनी सॉइल है उसका 45% यही है। कौन? एलुवियल। और वैसे एलुवियल कौन सी है? अजोनल सॉइल है। इसके लिए कोई जोन नहीं चाहिए होती, चाहे ट्रॉपिकल हो, सब ट्रॉपिकल हो, टेम्परेट हो, कोल्ड एरिया का हो, एल्पाइन हो, कोई फर्क नहीं पड़ता उसे। तो पहला क्वेश्चन कि सबसे मतलब देश में सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी पाई जाती है, वो है एलुवियल। ओके, अब एलुवियल की जब बात करते हैं तो यहाँ अपना यूपी छूटता नहीं है। यूपी से दो क्वेश्चन निकालते हैं। पहली बात, जो एलुवियल सॉइल है इसमें जोनेशन नहीं होता है, खासकर इसमें बी जो हॉरिजन है ये तो लगभग एब्सेंट सा होता है। और यूपी में जो नहीं, इसे इसे बाद में देखेंगे, इस पर कंफर्म नहीं रहने का भी, जब तक ऑथेंटिसिटी ना हो तब तक उन चीज़ों पर ध्यान नहीं देने का। मेन मुद्दा है कि यहाँ यूपी की जो एलुवियल है इसकी जो डेप्थ है वो दो किलोमीटर तक गहरी है। दूसरे इसके जोनेशन पे जो क्वेश्चन है वो आता है इसकी खादर और भांगर सॉइल पे, मतलब जो ओल्ड एलुवियल है, अपने वैसे बोलते हैं भंगार पड़ रखा है, भंगार मतलब पुरानी वाली और खादर मतलब नई वाली, ठीक है, जिसमें खाद होगी, फर्टाइल होगी, वो नई वाली एलुवियल होगी, वो खादर है, और पुरानी वाली है वो भंगार है। तीसरे आता है कंकड़ पैन। यहाँ पर जैसे चंबल वैली में है तो यहाँ की जो मिट्टी है उसमें कंकड़ पैन, कंकड़ के कैल्शियम कार्बोनेट के पार्टिकल बहुत ज़्यादा होते हैं, तो कंकड़ पैन का फॉर्मेशन भी एलुवियल में बहुत ज़्यादा मिल जाता है। और यूपी में अपना साल भी काफ़ी डोमिनेंट है। बेसिक क्वेश्चन देखा जाए तो एलुवियल से आपकी या तो खादर भांगर के बारे में पूछ लिया जाता है कि ओल्ड एलुवियल को क्या बोलते हैं, न्यू एलुवियल को क्या बोलते हैं। दूसरा पूछ लिया जाता है कि इंडिया में इंडिया में सबसे ज़्यादा जो मॉइस्चर परसेंटेज है, यानी कि कौन सी सॉइल है जो सबसे ज़्यादा पार्ट इसका बनाती है। और थर्ड ये है कि वही कंकर पान फॉर्मेशन की या पेन फॉर्मेशन का सबसे ज़्यादा इशू कहाँ है, वो एलुवियल में कंकर का होता है। ये पेन जो टर्म है उसको समझ लेते हैं। इसमें क्या होता है कि अपनी जो सॉइल सरफेस है सर, इसके कुछ डीप में जा कर के यहाँ पर कुछ केमिकल यानी कि मिनरल्स डिपॉजिट हो जाते हैं और एक टाइप से सॉलिड लेयर बना लेते हैं। इसका रिजल्ट ये होता है कि यहाँ से जो वाटर जा रहा था वो तो जाएगा, लेकिन यहाँ पर जो प्लांट है अगर वो ग्रो कर गया तो इसकी रूट इस पार्ट को फॉर्मेट करके बाहर नहीं निकल पाती हैं। इस वजह से प्लांट की ग्रोथ नहीं हो पाती, क्योंकि जड़ें इस पान मतलब एक नीचे से हार्डनेस आ जाती है, इससे तोड़ के नीचे नहीं निकल पाती, तो वो ग्रोथ रुक जाती है, इसलिए इसे बोलते हैं हार्ड पेन।
तो यहाँ कैल्शियम कार्बोनेट का पेन फॉर्मेशन हो जाता है। अगली सॉइल आएगी अपनी ब्लैक सॉइल। ब्लैक सॉइल का डिस्ट्रीब्यूशन देखेंगे वो क्या अपना ये पूरा एमपी से लेकर के ये महाराष्ट्र वाला रीजन तक इधर होगी पूरी ब्लैक सॉइल। ब्लैक सॉइल का ये कैरेक्टर है कि एक तो ये है इसमें बी हॉरिजन एब्सेंट होता है, और दूसरा ब्लैक सॉइल को और क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं रैगर। इसे बताया था कि ब्लैक सॉइल को रैगर बोला जाता है और इसमें बी हॉरिजन एब्सेंट होता है। तीसरा कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है कि जो बी हॉरिजन मतलब जो ब्लैक सॉइल है उसका जो ब्लैक कलर है वो किसकी वजह से होता है, तो उसके पीछे जो रीजन है वो है दो मिनरल्स। इसमें एक है मॉन्टमोरिलोनाइट और दूसरा है बिडलाइट। ये जो दो मिनरल्स हैं इनकी वजह से इसका जो टाइप है मतलब जो कलर है वो ब्लैक होता है। अब ये आपको याद ना रहे तो कोई दिक्कत नहीं है, आईसीआर वालों को प्रायोरिटी है याद रखना। यहाँ पर अपने रैगर सॉइल से ज़्यादातर क्वेश्चन निकल आते हैं। दूसरा भी इस टाइप के कहीं क्वेश्चन मिल जाएंगे कि इसमें कौन सी सॉइल में क्या डेफिसिट है, ये बहुत सारी चीज़ें हैं, हर सॉइल में कुछ अच्छा है कुछ ख़राब है, इतनी पछड़े में नहीं पड़ना है। बस इतना याद रखो कि अपने इंडिया में सबसे ज़्यादा जो सॉइल है वो आती है अपनी एलुवियल। एलुवियल के बाद जो दूसरे नंबर की सॉइल है वो आती है ब्लैक सॉइल। ब्लैक सॉइल पे जो क्वेश्चन आएंगे वो या तो रैगर पे आता है या फिर इसके डिस्ट्रीब्यूशन पे आता है कि ये कहाँ पर है। हार्डली ये जो मॉन्टमोरिलोनाइट जो मिनरल्स है इस पे कई कुछ बार क्वेश्चन आए हैं, लेकिन ये आईसीआर में आया है, अपने जो एसीएफ के एग्जाम है उनमें पॉसिबिलिटी इनकी कम रहती है। अब क्योंकि Forestry के हैं तो उनकी स्पीसीज पे ध्यान देना होता है कि किस एरिया में कौन सी स्पीसीज डोमिनेंट है। तो अगर इस हिसाब से बोला तो ये वो रीजन है जहाँ पर बबूल वगैरह जो है और टीक जो है वो काफ़ी डोमिनेंट है, खासकर बबूल। बबूल का क्यों इशू होता है, क्योंकि ये जो ब्लैक सॉइल है जब ये सूखती है तो इसमें पड़ते हैं क्रैक। क्रैक पड़ते हैं तो क्या है कि बहुत सारे जो प्लांट है वो इसके क्रैक को होल्ड नहीं कर सकते, उनके क्रैक से जो एयर स्पेस वगैरह जो बन जाता है उससे रूट डैमेज को झेल नहीं पाते हैं, जबकि ब्लैक ये जो अपना बबूल है वो उस क्रैक को झेल लेता है। इसका रिजल्ट ये होता है कि ये धीरे धीरे उस ब्लैक सॉइल में बबूल ही आपको मिलेगा। तो एक टाइप से देख लेना कि ब्लैक सॉइल में जो है कौन सा प्लांट सबसे ज़्यादा सुटेबल है, तो अपना बबूल आ जाता है। इसके बाद क्वेश्चन है कि जैसे most important soil group for agriculture in India, agriculture Indian agriculture के लिए सबसे जो मोस्ट सुटेबल सॉइल ग्रुप कौन सा है, तो भाई कौन सा होगा, एक तो एलुवियल हो गया, दूसरा ब्लैक है, तो यहाँ पर ये अपना बी आंसर हो गया। क्यों? क्योंकि एलुवियल बना लेता लगभग 47 या 42 परसेंट, ब्लैक भी ऐसा कुछ 30-35 के समथिंग बना लेता, तो 70-75 परसेंट तो एरिया तुम्हारा यही दो बना रहे हैं, तो इंपॉर्टेंट तो यहीं चला गया। रिमेनिंग में थर्ड आएगी अपनी रेड सॉइल, ये तीसरा पार्ट बनाती है। रेड सॉइल पे जो क्वेश्चन आएंगे पहला तो इसके डिस्ट्रीब्यूशन पे आता है। वैसे तो ये बहुत सारी डिस्ट्रीब्यूट है, इधर से लेकर के इधर तक है, लेकिन अपने जो क्वेश्चन आता है वो है साउथ इंडिया में, खासकर तमिलनाडु में। तो इसका जो मेन डिस्ट्रीब्यूशन है वो तमिलनाडु में, या बोलो कि है तो बहुत, लेकिन इसका जो बदनाम है वो तमिलनाडु है। तो अक्सर ऑप्शन में जो ऑप्शन मिल जाता है उसमें तमिलनाडु ऑप्शन मिल जाता है कि साउथ इंडिया में या तमिलनाडु में कौन सी सॉइल है, तो वो अपनी है रेड सॉइल। अब रेड सॉइल रेड क्यों है? ऑब्वियसली उसमें आयरन के जो मिनरल्स होंगे वो ज़्यादा डोमिनेंट है। किसकी वजह से? आयरन की वजह से।
अब आयरन में जैसे कभी-कभी आता है हॉर्न ब्लेंड वगैरह है, तो ये देख लो, इसका कोई ज़्यादा मुद्दा नहीं है अपना। पहला तो आयरन हो गया, दूसरा तमिलनाडु हो गया, तीसरा का भी क्वेश्चन हो सकता है वो है पीएच पे। तो क्योंकि आयरन वगैरह है तो इसका पीएच जो है वो थोड़ा ज़्यादा होता है, साढ़े पाँच सात से आठ तक पीएच चला जाता है। अब क्योंकि यहाँ आयरन डोमिनेंट है तो आप बोलो कि यहाँ पर कैल्शियम कार्बोनेट, ये एक, एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि रेड सॉइल में क्या एब्सेंट होता है। अब कैल्शियम कार्बोनेट हुआ तो ये सॉइल कैसी होनी चाहिए, एसिडिक, क्योंकि कैल्शियम कार्बोनेट एसिडिटी क्रिएट करता है, जबकि इसका पीएच साढ़े सात से आठ है, तो अब इसलिए यहाँ पर ये नहीं है, तो यहाँ पर कैल्शियम के नोड्यूल तो होते ही नहीं है। रेड सॉइल के बाद चौथी आएगी अपनी लेटराइट सॉइल, जो कहाँ पर बनेगा, हॉट एंड ह्यूमिड कंडीशन चाहिए। लेटराइट, लेटर का मतलब लैटिन से मतलब ब्रिक्स है, ये चीज़ देख चुके हैं। इसमें जो अपर लेयर होती है कहाँ पर होगी, ये इस वाले रीजन में, यहाँ पर जो दिख रही है, कुछ यहाँ पर है और कुछ अपनी ये मेघालय वाले रीजन में है। यहाँ पर ये भी बताया था क्योंकि वाटर की वजह से ज़्यादातर चीज़ें नीचे चली जाती हैं, तो ऊपर का जो सरफेस एरिया है इसमें जो अपने आयरन और एल्यूमिनियम की जो ऑक्साइड है उनकी डिपोजिशन बहुत ज़्यादा होती है, डोमिनेंट हो जाती है, तो एक टाइप से अच्छा काम करते हैं। Forestry के तो थोड़ा देख लेते हैं कि इस रीजन में कौन से पेड़ ज़्यादा उगते हैं, तो अपना जाइलिया जाइलोकार्पा लेटेराइट सॉइल से काफ़ी एग्जाम्पल है और इस पर क्वेश्चन भी कई बार आ चुके हैं कि लेटेराइट सॉइल में को, कौन सी स्पीसीज डोमिनेंट है। दूसरा एग्रीकल्चर वालों में अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है कि लेटेराइट सॉइल के लिए कौन सी मोस्ट सुटेबल क्रॉप है, तो वो आती है कैज्यू नट, अखरोट की यहाँ पर खेती बहुत करते हैं। तो ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है जिन्हें याद रखना है। लेटेराइट के बाद अपना आएगा डेजर्टिक सॉइल जो राजस्थान में। यहाँ पर देखो लेटेराइट जो है उसका कहीं ना कहीं यहाँ अरावली के आसपास भी थोड़ा बहुत दिखा रखा है इन्होंने लेटेराइट, तो इसे एक बार देख लेना क्योंकि ये कंफर्म नहीं है, लेकिन फिर भी क्योंकि बहुत सारी पिक्चर में लेटेराइट वहाँ दे रखा है तो अपन मान लेते हैं कि अरावली के आसपास है। तो अगर कहीं भूले भटके इस टाइप का क्वेश्चन आ गया तो ध्यान रहे कि हाँ अरावली के आसपास हो सकती है। इसके बाद आती है अपने डेजर्ट सॉइल जो अपना पूरा राजस्थान वाला है। डेजर्ट क्या है, यानी कि रॉक डिसइंटीग्रेट होकर छोटे छोटे पार्ट में हो गए, लेकिन वो एक्चुअल में अभी सॉइल फॉर्मेशन नहीं हो पाई है या सॉइल प्रॉपरली नहीं बनी है, तो उसमें फर्टिलिटी के साथ इशू है। ज़्यादातर अपने राजस्थान में यह पूरा जो डेजर्ट वाले रीजन में है, डेजर्ट और सेमी डेजर्ट में। स्पीसीज की बात की जाए तो अपनी कौन सी लगाएंगे, वो प्रोसोपिस सिनरेरिया, अकेसिया सेनेगल वगैरह, निलोटका वगैरह, बेरेर वगैरह लगा देंगे। कुछ और सॉइल भी बची हैं जिसमें एक है अपनी जो पहाड़ियों की सॉइल है, तो पहाड़ियों की सॉइल इस टाइप की सॉइल से थोड़ा मैच नहीं खाती तो अलग कर रखी है उसे, इसे बोलते हैं माउंटेन सॉइल। माउंटेन एरिया में जो कॉनिफर्स थी वहाँ पर बताया था पोर्चुलाइजेशन, पोर्चोल सॉइल, तो ये कहाँ पर मिलेगी, ये मिलेगी चीरपान कैल के फॉरेस्ट में, मतलब ये कहाँ पहाड़ियों पर मिलेगी। तो ये याद रख लो कि ये कहाँ मिलेगी पोर्चोल। कई बार जा पूछी जा चुकी है कि पोर्चोल सॉइल कहाँ मिलेगी, हिमालय में। और हिमालय सॉइल को क्या बोलते हैं, वो माउंटेन सॉइल या हिल सॉइल बोलते हैं। एक सॉइल और है जिसे बोलते हैं स्केलेटन सॉइल। स्केलेटन का मतलब होता है कंकाल।
मतलब ये क्या है कि बड़ी बड़ी चट्टानें टूट टूट के छोटे छोटे टुकड़े से टुकड़े से तो हो गए हैं, लेकिन उनका उससे ज़्यादा कुछ हुआ नहीं है। खासकर अपना जो एमपी में भोपाल है, भोपाल सात पहाड़ियों से घिरा है, सात से या पाँच से किसी से तो है, कोई अपन को पहाड़ियाँ खोदनी नहीं है। तो ये जो भोपाल सिटी है ये आसपास है पहाड़ियाँ इसके। अब ये जो पहाड़ियाँ हैं भोपाल के आसपास देखोगे कि यहाँ पर प्रोडक्शन बहुत कम है। एक तो मैंने भोपाल को बताया था सफ़ेद मूसली के लिए उस जो एरिया वो काफ़ी फेमस है, लेकिन इनका जो उत्पादन है वो बहुत कम है। उसके पीछे रीज़न ये है कि यहाँ की जो सॉइल है वो स्केलेटन है, मतलब जो पहाड़ियों के जो पत्थर है वो टूट के छोटे छोटे तो बन तो गए, लेकिन उनमें फर्टिलिटी नहीं है। तो ये ना होना मतलब कंकाल है, इनमें सॉइल के नाम पे कंकाल है, कुछ है नहीं। तो ये बोलते हैं स्केलेटन सॉइल। नेक्स्ट आती है पीट सॉइल। पीट सॉइल या बॉग सॉइल, ये कौन सी है? ये अपने यहाँ वेस्ट बंगाल वाले रीजन है, जहाँ पर ये चीज़ें केवल इकट्ठी सी रख रखी हैं। जैसे पीट का मतलब जैसे तालाब है जहाँ पर दलदल वाले जो है, जहाँ पर सब चीज़ें इकट्ठी होती हैं, तो वो जो सॉइल बनी वो क्या बोले अपने पीट सॉइल। तो ये जो सॉइल के टाइप है उन चीज़ों को याद रख लेना। इसके बाद इसके लास्ट में पार्ट बचेगा अपना, जैसे कि इंटीग्रेटेड न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट वगैरह है। फिर न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट में ज़्यादा आपको कुछ ध्यान नहीं देना, बस आप इसकी डेफिनेशन से ही अपना क्वेश्चन आएगा, क्योंकि सिलेबस में तो ये कंफर्म है कि क्वेश्चन आएगा। अब डेफिनेशन में क्या है कि देखो आपके पास क्या है सॉइल में, चाहे फॉरेस्ट हो या एग्रीकल्चर, आप चाहते हो कि आपका जो इन्वेस्टमेंट है या खर्चा है वो कम से कम हो और न्यूट्रिएंट को इफेक्टिवली यूटिलाइज किया जाए। तो आप क्या करोगे, इस टाइप से अपने रिसोर्सेज को यूटिलाइज किया जाए कि वो पर्टिकुलर यूनिट एरिया से प्रोडक्शन ज़्यादा अच्छा और न्यूट्रिएंट की बर्बादी ना हो। बर्बादी कैसे, नीचे ज़मीन में लीचिंग होगा या बह करके वॉश आउट होगा। तो ये जो प्रोसेस है मैनेज करना, मैनेज करना कैसे करोगे, पहले आप सॉइल के टेस्टिंग करोगे, सॉइल में देखोगे कोई न्यूट्रिएंट कितना है। अगर न्यूट्रिएंट वहाँ आपको हंड्रेड चाहिए यूनिट में, वहाँ पर सिक्सटी है, तो आप केवल फोर्टी ही ऐड करोगे, ना कि दो, दो बोरी फाड़ करके सीधी यूरिया ठोका है। तो इस टाइप से आप उसकी कितनी रिक्वायरमेंट है, आप जो प्लांट लगा रहे हैं उसकी रिक्वायरमेंट कितनी है, वहाँ पर कितना अवेलेबल है, ये सारी चीज़ों को मैनेज करके करते हैं अपन न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट। अब इसकी जो, जो क्वेश्चन अगर आएगा तो इसी टाइप का एक इंट्रोडक्शन सा पार्ट लिख रखा होगा और उसमें ऑप्शन में इंटीग्रेटेड न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट लिखा होगा, उसका सीधा सीधा अपना आंसर आ जाएगा। इसमें रिमेनिंग जो अपने पार्ट में आएंगे, इसमें आएंगे कार्बन साइकिल है, वाटर साइकिल है। तो ये ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें आप पहले से बचपन से पढ़ते आ रहे हो। Carbon cycle, nitrogen cycle, phosphorus cycle, ecology environment में पढ़ोगे तो इनका यहाँ बताने का कोई अपना इशू बनता नहीं है। इसके साथ फिर अपना एक और पार्ट है जो है स्नो हाइड्रोलॉजी। देखो ये भी बिल्कुल ऐसे ही है जैसे इंटीग्रेटेड न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट है। स्नो हाइड्रोलॉजी के लिए जो, जो एग्जामिनर है वो स्नो हाइड्रोलॉजी की किताब लेके नहीं बैठ जाएगा, उसे इतना आइडिया नहीं रहता कि स्नो हाइड्रोलॉजी में क्या पड़ेगा। बस उसे वो आपसे क्या पूछ सकता है कि आखिर स्नो हाइड्रोलॉजी क्या है, तो सीधा सा आपका डेफिनेशन वाला क्वेश्चन आ सकता है।
दूसरा जो क्वेश्चन आते हैं इससे स्नो से रिलेटेड, वो आता है अपना क्रायोस्फीयर या क्रायोलॉजी। देखो क्रायो जो टर्म यूज किया जाता है वो किया जाता है बर्फ़ के लिए। तो क्रायोस्फीयर का मतलब होता है वो जगह, वो स्फीयर, वो एरिया जहाँ बर्फ़ ही बर्फ़ हो। मतलब जैसे अपना एल्पाइन वो जो पोलर रीजन है जहाँ पूरा बर्फ़ ही बर्फ़ हो रखी है, तो इसे अपन क्या बोलेंगे, क्रायोस्फीयर। अपने हिमालय में ऊपर चले जाओ तो जो बड़े बड़े पूरी पूरी बर्फ़ जमी हुई है, गंगोत्री ग्लेशियर्स हैं, तो अपने जो ग्लेशियर्स हैं उनको क्या बोलेंगे, क्रायोस्फीयर। और क्रायोलॉजी मतलब वो स्टडी जो इस एरिया को स्टडी कर रहा है, इस मतलब बर्फ़ में जो अपन है उसके अंदर बहुत सारे हैं, माइक्रोफ्लोरा, फौना, बर्फ़ की स्टडी करना, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो इनकी स्टडी होती है वो होती है क्रायोलॉजी। तो या तो आपको स्नो हाइड्रोलॉजी की डेफिनेशन आ सकती है, या आ सकता है क्रायोस्फीयर, या आ सकता है क्रायोलॉजी, या एक टर्म और आ सकता है इकोलॉजी, इन्वायरमेंट में ही पढ़ते हैं, हेकिस्टोथर्म। हेकिस्टोथर्म प्लांट जो हैं उनको टेम्परेचर के बेस पर डिवाइड किया जाता है, मीजोथर्म, मेगाथर्म, मीजोथर्म, माइक्रोथर्म और हेकिस्टोथर्म। तो हेकिस्टोथर्म जो प्लांट्स होते हैं वो उस रीजन की जो बर्फ़ में उगने वाले प्लांट्स हैं उनको हेकिस्टोथर्म बोल देते हैं। इसके अलावा आपके सिलेबस में ये चीज़ें बची थी, इंटरसेप्शन, इनफिल्ट्रेशन, एवापोरेशन, ट्रांसपिरेशन, ये चीज़ें अपन सिल्वीकल्चर में पढ़ लिया था। मिनरल ट्रांसफॉर्मेशन में जो कार्बन साइकिल वगैरह ये चीज़ें आप वैसे भी जानते हो, तो इन्हें जानने की ज़रूरत है नहीं। रिमेनिंग इसके लास्ट में एक ग्लॉसरी दे रखी है। इसका पर्पज़ यही था कि हो सकता है बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कभी कभार छूट जाती हैं, तो एक बार ग्लॉसरी में देख करके आपको कुछ चीज़ें हैं इसमें ये देख लेना, जो चीज़ें आपको पहले से पता है उन पर करने की कोई ज़रूरत नहीं है, और अगर जो चीज़ें नहीं मालूम है उन पर आगे टिक कर लेना कि अच्छा ये एसिड रेन नहीं मालूम था तो थोड़ा बहुत देख लो। डिटेल चीज़ें तो डिस्कस चलती रहती हैं। मेन मुद्दा ऑब्जेक्टिव में अपन को टर्मिनोलॉजी से होता है, टर्मिनोलॉजी का सेंस पता आपको, अपना काम हो गया। अब देखते हैं सॉइल में ऐसा क्या क्या पार्ट है जिसे अपन ने नहीं पढ़ा। एक तो आपको मुझसे पूछना है, व्हाट्सएप पे मैसेज करना कि ये जो सॉइल पीएच इसकी रेंज क्या होती है। रेंज एक से एक से चौदह तक होती है, इसको ज़्यादा थोड़ा डिटेल में पूछना है। दूसरा, ये सॉइल के जो है उसमें एसिड एल्कलाइन वगैरह सॉइल है, सेलाइन एल्कलाइन सॉइल है, ये जो सॉइल के टाइप है वो यहाँ पर नहीं है। इनके पीएच के लिए एक बार आपको पूछ लेना है, जिससे वहाँ पर एक स्नैपशॉट डाल लें। ये पीएच वाला पार्ट अपन को तभी पढ़ना है एक्चुअल में जब अपन लास्ट पार्ट में हो और ज़्यादातर चीज़ें अपनी कवर कर चुकी हो, तो ये सेलाइन एल्कलाइन सॉइल के पीएच पे क्वेश्चन बन सकते हैं। रिमेनिंग है जैसे कि फर्टिलाइज़र वगैरह, इन चीज़ों को अपन पहले से देख रखे हैं। जैसे सॉइल में जो है अब ये जो सॉइल प्रॉब्लम्स हैं उनकी जो अमेंडमेंट है, इन चीज़ों को भी थोड़ा बहुत देखना होता है, लेकिन क्योंकि सिलेबस में नहीं है ना इसलिए अभी छोड़ दे रखा। ये चीज़ें छोड़ी ही इसलिए गई थी क्योंकि आपके सिलेबस में नहीं थी, अदरवाइज इन्हें पढ़ना होता है। यहाँ पर अभी तक अपने Soil Science वाले में कोई दिक्कत आई होगी तो आप यहाँ पर पूछ ही सकते हो।